So hello everyone and welcome back to another very important video session from your own channel Ozone Classes. मेरा नाम है Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. In this particular video we are going to talk about biotechnology and its important applications, and we are going to cover each and every word of NCERT as we are doing in all our one shot videos. So इस वन शॉट वीडियो में आपका पूरा का पूरा बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। प्लीज मेक श्योर कि अगर आपने इससे पहले वाला बायोटेक्नोलॉजी का लेक्चर नहीं देखा है तो आप उसे देखकर यहाँ पर पहुंचे, बिकॉज काफी सारी चीजों को मैं इंटरलिंक्ड मैनर में पढ़ाने वाला हूँ। So it is going to be helpful. अगर आप लोग सिर्फ ये वीडियो देखते हैं तो भी आप लोगों को समझ में आ जाएगी, दैट इज अ श्योरिटी। अगर आप लोगों ने मुझे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है और मेरे बैकअप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। मेरे टेलीग्राम का जो लिंक है, Ozone Classes Telegram Channel का लिंक, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके जस्ट नीचे आपको मेरे बैकअप चैनल नर्चरिंग ब्रेन्स का लिंक भी मिल जाएगा, उसे भी प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए so that you never miss an update of that channel as well. और अगर आप Instagram पर हैं तो वे आप you know Vipin Sharma biology नाम के Instagram हैंडल पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। सो, इन सब जगह पर बेसिकली जुड़ जाइए जिससे आपको मुझसे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन अगर you know चाहिए हो तो आपको कहीं ना कहीं से एटलीस्ट मिल जाए। सो गाइज, हम बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस की बात कर चुके हैं। हमने सबसे पहले हमारे you know बेसिकली जो जीन ऑफ इंटरेस्ट थे उनको आइडेंटिफाई किया, आइसोलेट किया, प्योरीफाई किया, फिर उसको हमने एक वेक्टर के साथ लिंक कराया, फिर उसको एक होस्ट सेल के अंदर जो है हमने ट्रांसफॉर्म कराया। अब हम लोग देखेंगे कि इन सब के इंपॉर्टेंट एडवांटेजेस क्या हैं। So biotechnology, as you would have learned from the previous chapter, essentially deals with the industrial scale production of biopharmaceuticals and biologicals using genetically modified microbes या फिर फंगस या फिर प्लांट या फिर एनिमल्स। हम लोगों ने देख लिया था कि हम लोग बायोटेक्नोलॉजी में क्या करते हैं, हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसको हम किसी होस्ट ऑर्गेनिज्म के अंदर डालते हैं और उसे एक्सप्रेस करवाते हैं। यानी कि जीन ऑफ इंटरेस्ट जो जा रहा है किसी की बॉडी के अंदर, उस जीन का महत्व कब है? जब वो अपने आप को रेप्लिकेट कर पाए, ट्रांसक्राइब कर पाए और ट्रांसलेट करके एक फाइनल आउटकम बनाए, एक एक्सप्रेशन प्रोडक्ट बनाए। So our motto is to form that expression product, that is the protein. और उस प्रोटीन को हम लोग लार्ज स्केल पर तैयार करते हैं with the help of bioreactors, जो कि बहुत बड़े कंटेनर्स होते हैं 100 टू 1000 लीटर्स के। उसके बाद आपके यू नो डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग की जाती है और आपके बायोफार्मास्यूटिकल्स यानी काफी सारे इंपॉर्टेंट केमिकल्स, एंजाइम्स और मेडिसिन्स और इसके साथ साथ काफी सारे इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल्स तैयार किए जाते हैं using the bacteria which is microbe, using the fungus as a host cell, using a plant as a host cell और using animals as a host cell. Okay, so applications of biotechnology क्या क्या हो सकती हैं? थेराप्यूटिक्स यानी आप लोग काफी सारी मेडिसिन, काफी सारे एंजाइम्स यहां पर तैयार कर सकते हो। डायग्नोस्टिक्स यानी आप लोग बीमारियों को डायग्नोस करने के लिए, बीमारियों का अर्ली एस्टिमेशन करने के लिए भी बायोटेक्नोलॉजी यानी रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हो।
आप लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स बना सकते हो, यानी आप लोगों की क्रॉप पे समझ लो कीड़े बहुत सारे लगते हैं, तो आप क्या करोगे, उस क्रॉप में आप लोग एक ऐसा जीन डाल दोगे, एक ऐसा जीन इंसर्ट करा दोगे जो उसे पेस्ट के खिलाफ रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। सो अल्टीमेटली क्रॉप क्या हो गया आपका, मॉडिफाई हो गया, अब उसके ऊपर कोई भी कीड़ा आकर अटैक नहीं करेगा। So these are very important applications in terms of agriculture. Processed food, आप लोग फूड की प्रोसेसिंग में बायोटेक्नोलॉजी को काम में ले सकते हैं, जिससे आपका फूड बेहतर तरीके से आपका बन पाए, उसकी क्वालिटी इंप्रूव हो। जैसे कि 2019 में क्वेश्चन आया था golden rice. So golden rice was enriched in vitamin A. आपने उसमें इस तरीके से you know उसको बनाया था, मॉडिफाई किया था कि उसमें विटामिन ए की क्वांटिटी आपकी एनरिच हो जाए। सो इसमें आप क्या करते हो, फूड की क्वालिटी को इंप्रूव कर देते हो। बायो रिमिडिएशन, ये क्वेश्चन भी आपका 2019 में पूछा गया था। Bioremediation is one of the options of that question and the answer was bioprospecting. Okay, नई नई चीजों को एक्सप्लोर करना, that was bioprospecting, जिस पर क्वेश्चन आया था आपके you know Odisha वाले पेपर में। यहां पर हम लोगों ने क्या देखा, बायो रिमिडिएशन क्या होता है, बायोलॉजिकल चीजों को यूज करके किसी चीज से रिमिडिएट होना। यानी समझ लो आपके एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, तो आप लोग क्या कर सकते हो, कुछ ऐसे बैक्टीरिया तैयार कर सकते हो, बैक्टीरिया को इस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हो कि वो कार्बन डाइऑक्साइड को एक्विप करना स्टार्ट कर दे, यूटिलाइज करना स्टार्ट कर दे और एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड को कम करे। ये सिर्फ एक ऑप्शन है जो मैं आपको बता रहा हूं as an example of bioremediation. Similarly आप लोग क्या करते हो, कुछ ऑयल स्पिल्स हो जाती हैं, ओके, ऑयल आपका अगर फैल जाता है पूरे के पूरे वाटर सरफेस के ऊपर, जैसा अभी रिसेंटली रशिया में हुआ था, तो क्या होते हैं वहां पर कुछ बैक्टीरिया आप लोग डालते हो, जैसे कि सूडोमोनास पुटिडा। सो वो जो सूडोमोनास है वो बेसिकली क्या करता है, वो इस तरीके से मॉडिफाई किया गया है कि वो आपके उन ऑयल स्पिल्स को खत्म कर सके। Then waste treatment, waste treatment में भी आपके काफी सारे मॉडिफाइड बैक्टीरिया को आप लोग या मॉडिफाइड फंगस को आप लोग यूज कर सकते हो। एंड देन एनर्जी प्रोडक्शन, जिससे उनसे ज्यादा से ज्यादा एनर्जी बन सके, इसलिए भी उन्हें मॉडिफाई किया जा सकता है। सो, ऐसे कौन से रिसर्च एरियाज हैं बायोटेक्नोलॉजी के जिन पे काम किया जाना चाहिए, वो क्या है आपका, to provide the best catalyst in form of improved organism, usually a microbe और अ प्योर एंजाइम। यानी एक ऐसा माइक्रोब या फिर उससे आइसोलेट किया हुआ एंजाइम जो कि बेस्ट कैटलिस्ट का काम करे। यानी आपको अगर किसी रिएक्शन को फास्ट करना है तो आप उस कैटलिस्ट का इस्तेमाल कर सकते हो। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग कि कोई भी कैटलिस्ट या फिर कोई भी माइक्रोब का जो एंजाइम है वो कब सबसे ज्यादा मैक्सिमम एफिशिएंट होगा, जब उसको ऑप्टिमम कंडीशन दी जाए। तो आपको एंजाइम तो आइसोलेट करना ही है प्योर फॉर्म में, उसके साथ साथ आपको उसे ऑप्टिमम कंडीशन भी देनी है जिससे आपका कैटलिस्ट या फिर एंजाइम जो है वो बेटर तरीके से एक्ट कर पाए। And the third important thing is downstream processing, जो कि आप लोग कर रहे थे लार्ज स्केल पर प्रोडक्ट जो आप लोग बना रहे थे उनकी आप लोग डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग कर रहे थे before marketing them, before commercialising them, so that आपका प्रोडक्ट जो है बहुत बेहतर तरीके से मार्केट को हिट करे, उसमें कोई भी ड्रॉबैक्स या फ्लॉज ना हो। सो डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग क्या है, चीजों को बहुत बेहतर तरीके से प्रोसेस करना।
प्योरीफाई करना, जिससे आपका जो फाइनल कंपाउंड है वो आपका मार्केट में पहुंच सके। सो ये तीन क्रिटिकल एरियाज ऑफ रिसर्च हैं। पहला आपका सबसे इंप्रूव्ड कैटलिस्ट बनाना। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, उस कैटलिस्ट को एक्ट करने के लिए, उस एंजाइम को एक्ट करने के लिए सबसे बेहतर कंडीशंस प्रोवाइड करना। सो ऑप्टिमम कंडीशन आपको उसे देनी पड़ेगी। तीसरी चीज, बेटर डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, जिससे at the end of the day आपका प्रोडक्ट एकदम फ्लॉलेस बने। Okay, Let us now learn how human beings have used biotechnology to improve the quality of human life, especially in the field of food production and health. Health यानी कि मेडिसिन प्रोडक्शन बायोफार्मास्यूटिकल्स में, और फूड प्रोडक्शन यानी अलग-अलग फूड प्रोडक्ट्स को बेहतर बनाने में, उनकी क्वालिटी को एनरिच करने में किस तरीके से ह्यूमंस ने आपके बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, वो हम लोग इस पूरे चैप्टर में जानने वाले हैं। सो ये एक इंट्रोडक्शन था जिसमें आपको तीन बातें जाननी है कि पहला कैटलिस्ट बनाना, दूसरा ऑप्टिमम कंडीशन देना और तीसरा बेटर डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। ये आपके बायोटेक्नोलॉजी के एसेंशियल पार्ट्स हैं। सो बायोटेक्नोलॉजी की application in agriculture is the first thing जो कि आपको समझनी है। So let us take a look on the three options that can be thought for increasing the food production. अगर आपको फूड प्रोडक्शन बढ़ानी है तो आपके पास तीन ऑप्शन हो सकते हैं। पहला एग्रोकेमिकल बेस्ड, यानी कि आप वहां पर फर्टिलाइजर वगैरह डालो, केमिकल्स ऐड करो, तो आपके क्या होंगे, अगर आप फर्टिलाइजर डालोगे तो फर्टिलाइजर बेसिकली क्या होते हैं, उनमें आपके मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। अगर वो मिनरल्स आपके सॉइल में जाएंगे so at the end of the day आपका जो क्रॉप है वो उसे बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर पाएगा, उसे एब्जॉर्ब कर पाएगा और उसकी ग्रोथ बेटर हो जाएगी। सेकंड, ऑर्गेनिक फार्मिंग। इसमें क्या बोला जाता है, एग्रोकेमिकल्स को यूज मत करो, ऑर्गेनिकली आपका जो है फार्मिंग करो, या फिर ऑर्गेनिकली आप एग्रीकल्चर को बेटर बनाओ, यानी आप मैन्योर का यूज करो, आप गोबर का यूज करो, आप खाद वगैरह का यूज करो, क्योंकि आपके एग्रोकेमिकल्स बहुत ज्यादा आपके क्या होते हैं, बहुत ज्यादा महंगे होते हैं। और दूसरी बात, ये आपके क्रॉप में अगर बहुत सारे मिनरल्स यूटिलाइज हो रहे हैं so at the end of the day आपके क्या है, क्रॉप के ऊपर भी उसका जो आपके ग्रेन्स निकलेंगे उसके ऊपर भी थोड़ा बहुत इंपैक्ट पड़ेगा। सो इतने केमिकल्स आपकी बॉडी के लिए भी अच्छे नहीं है। ओके, नाउ सॉइल के लिए बहुत ज्यादा अच्छे हैं अगर वो एक्सेस में हो जाते हैं तो, और किसान के लिए तो बिल्कुल भी फिजिबल नहीं है क्योंकि ये बहुत ज्यादा महंगे होते हैं। सो पहला आपका एग्रोकेमिकल बेस, दूसरा बोला ऑर्गेनिक करो भाई, अपना खाद वाद लगाओ, और जो खेत के, अ, चीजें हैं जैसे कि कटी हुई सब्जियां, उनके छिलके वगैरह, या फिर आपने कुछ अगर राख वाख तैयार करी है तो उसको आप खेतों में छिड़को, जिससे कि बेसिकली आपकी पैदावार अच्छी हो। थर्ड है आपका genetically engineered crop in agriculture, यानी यहां पे आप लोग क्या करो, बायोटेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करो। सो ग्रीन रेवोल्यूशन जो थी, जब आपकी हरित क्रांति आई तो उसने इंडिया में जो फूड सप्लाई है उसको तीन गुना तक बढ़ा दिया। सो ट्रिपल हो गई हमारी फूड सप्लाई और ट्रिपल हो गई हमारी फूड प्रोडक्शन, लेकिन तब भी हम लोग जो है खाने पीने के लिए इस क्रॉप को इनफ नहीं समझ रहे थे। क्यों? क्योंकि हमारी जनसंख्या बहुत ज्यादा है। So just because of the increment in population, this triple Incremented crop was not enough to sustain the people. So increase yield किस वजह से थी? ये जो तीन गुना आपकी प्रोडक्शन बढ़ी है किस वजह से बढ़ी? ये इसमें आपका पार्शियल रोल था इंप्रूव्ड क्रॉप वैरायटीज की वजह से, यानी बहुत कम रोल था कि आप वैरायटीज पे काम कर रहे हो, लेकिन ज्यादातर रोल क्या था कि आपने बेटर मैनेजमेंट किया है और आपने एग्रोकेमिकल्स यानी आपके फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स को इस्तेमाल किया है। यानी अगर आप डेटा तैयार करें तो उस डेटा में आपको क्या मिलेगा कि जो क्रॉप प्रोडक्शन आपकी इंक्रीज हुई उसके पीछे दो अगर मेन रीजन थे तो उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट रीजन क्या था? पहली बात तो आपने फर्टिलाइजर यूज किए तो you know soil की आपकी क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो गई, तो at the end of the day क्या हुआ, क्रॉप ने आपका बहुत बेहतर तरीके से मिनरल्स को यूटिलाइज करना स्टार्ट कर दिया और आपके ग्रेन्स अच्छे बने। सेकेंड चीज ये थी इसी के अंदर कि आपने पेस्टिसाइड यूज किए तो पेस्टिसाइड से आपके जो पेस्ट क्रॉप को हार्म कर रहे थे वो लॉस कम हो गया। अगर लॉस कम होगा तो प्रोडक्टिविटी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। दूसरी चीज ये थी कि हम लोग क्रॉप वैरायटी को इंप्रूव कर दे, अगर वैरायटी ही आपकी इंप्रूव हो गई है तो ऑटोमेटिकली आपका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, लेकिन इस पे हमने थोड़ा कम जोर दिया। इस लाइन का क्या मतलब है, जिस चीज पर हमने कम जोर दिया है वो एक स्कोप है, उस चीज पर हम लोग अगर बहुत बेहतर तरीके से काम कर दे तो प्रोडक्टिविटी और उछल जाएगी। इसका मतलब हमें एग्रोकेमिकल यानी फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड को छोड़कर अब फूड की या फिर क्रॉप की जो वैरायटी है उसको मॉडिफाई करने पे काम करना चाहिए, वो एक बेटर ऑल्टरनेटिव हो सकता है। So for farmers, okay, in the developing world the agrochemicals are too expensive, जो मैं आपको बता चुका हूं, and further increases in yield with existing varieties are not possible using conventional breeding. आप जिस तरीके से ब्रीडिंग करवाते हो और आप जिन वैरायटीज को यूज कर रहे हो उसमें जितनी आप प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते थे वो आपने बढ़ा दी by using pesticide and agrochemicals, इससे ज्यादा प्रोडक्टिविटी आपकी नहीं बढ़ सकती। आपने प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज कर दी, आपने लॉसेस को भी कम कर दिया, जो होना था हो गया। अब आप इससे ज्यादा और जो है इसमें इंक्रीमेंट नहीं देख सकते। तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको ऑल्टरनेटिव पाथ पकड़ना पड़ेगा, ओके, और अपनी जेनेटिक्स की नॉलेज को यूटिलाइज करना पड़ेगा, ओके। तो यहां पर क्या है, आपको मिनिमाइज करना पड़ेगा फर्टिलाइजर और केमिकल्स के यूज को, क्योंकि आपके एनवायरनमेंट पर भी एडवर्स इफेक्ट आपका लगाते हैं। क्योंकि जब ये आपकी सॉइल है जिसमें बहुत सारे केमिकल्स आपने ऐड कर दिए हैं, जब वर्षा ऋतु होगी, जब आपका बारिश का टाइम आएगा, उस टाइम पर जो पानी सॉइल में रिस रिस कर नीचे जाएगा वहां पर भी आपके केमिकल्स ऐड हो जाएंगे और आपका ओवरऑल जो पूरा वाटर कंटेंट है वो पॉल्यूट हो जाएगा। सो आप क्या कर सकते हैं, यहां पर क्रॉप्स को जेनेटिकली मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर आप क्रॉप की ब्रीड पर या क्रॉप की वैरायटी पर काम करने लग गए तो आपको उससे बहुत बेहतर रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं। So plants, bacteria, fungus, animals, जिनके भी जीन आप लोग मैनिपुलेट करते हो, यानी इनमें से किसी भी होस्ट सेल के अंदर अगर आपने जीन ऑफ इंटरेस्ट डाल दिया है तो उसे आप बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। समझ लो ये मेरे ह्यूमन का डीएनए है, ओके, ये मेरे ह्यूमन का डीएनए है। अब मैंने क्या कर दिया, इस ह्यूमन के डीएनए के अंदर मैंने डाल दिया है किसका डीएनए आपका, समझ लो किसी प्लांट का जीन मैंने इंसर्ट कर दिया, which is not feasible, but still मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूं, किसी और ऑर्गेनिज्म का मैंने छोटा सा डीएनए यहां पर डाल दिया।
सो अब ये क्या हो गया, आपका ये जो डीएनए था, आपका ह्यूमन जो था, ये क्या हो गया, अब जेनेटिकली मॉडिफाइड हो गया। ओके, सो कोई भी ऐसा होस्ट जिसके अंदर आप किसी और ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मटेरियल डाल देते हो, वो आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बना देता है। और ये प्लांट्स जो होते हैं आपके जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स, ये आपके काफी तरीके से यूजफुल होते हैं। सो जेनेटिकली मॉडिफाई अगर आप प्लांट बनाएंगे तो उसमें क्या-क्या होगा, क्रॉप आपके ज्यादा टॉलरेंट और रेजिस्टेंट हो जाएंगे टू द अबायोटिक स्ट्रेस, यानी जो आपके नॉन लिविंग स्ट्रेस है, जैसे आपका, अ, कम तापमान, आपका सूखा, salt that is hypersaline condition and your heat, इन सारी अबायोटिक स्ट्रेसेस से आपकी कोप अप करने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी एक प्लांट की, वो ज्यादा टॉलरेंट बन जाएगा। Reduced reliance on chemical pesticide, मगर आप अगर यू नो समझ लो एक ये जीन है, ये जो जीन मैंने आपका समझ लो प्लांट में डाला, ये जीन है आपका पेस्ट रेजिस्टेंस का जीन, तो ऑटोमेटिकली आपके प्लांट में अब वो ताकत आ गई कि वो पेस्ट से खुद को रेजिस्ट कर पाए। सो इसको अब पेस्टिसाइड की जरूरत नहीं है, तो आप डायरेक्टली क्रॉप को पेस्ट रेजिस्टेंट बना सकते हो। Help to reduce the post harvester loss, यानी कि फसल की कटाई के बाद जो आपका भूसा बचता है उसके भी लॉस को ये प्रिवेंट करता है, उसकी भी क्वालिटी को ये एनरिच करता है। Increased efficiency of mineral usage by plants, यानी प्लांट जो है ऐसा नहीं है कि सॉइल में पड़े हुए सारे मिनरल को एब्जॉर्ब कर लेगी तो बहुत बेहतर आपकी यू नो क्रॉप आपको देखने को मिलेगी। एफिशिएंट वे में यानी कि एक सस्टेनेबल वे में अगर आपके सॉइल में पड़े हुए मिनरल्स को प्लांट यूटिलाइज करे, सो वहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, एक अच्छा क्रॉप का ग्रोथ भी देखने को मिलेगा और आपके मिनरल्स भी थोड़े बहुत रेजिडुअल फॉर्म में बचे रहेंगे in the soil. So this prevent early exhaustion of the fertility of soil, यानी अगर एक लिमिटेड वे में आपके मिनरल न्यूट्रिएंट्स लिए जाएंगे, जितने एक प्लांट को रिक्वायर्ड है, जितने एक क्रॉप को रिक्वायर्ड है, सो आपके बचे हुए जो है वो अगले सीजन में काम आ जाएंगे। एनहेंस्ड न्यूट्रिशनल वैल्यू जो मैंने आपको बता दिया था कि जो गोल्डन राइस है वो आपका विटामिन ए में बहुत ज्यादा एनरिच होता है। सो इस तरीके से आप कुछ रिलेटिव जीन्स को अगर ऐड कर दें टू द क्रॉप, सो आपकी ओवरऑल प्रोडक्टिविटी और ओवरऑल आप जो है एक फूड की क्वालिटी को एनहेंस कर सकते हैं, एनरिच कर सकते हैं। तो यहां पर आपने क्या देखा दोस्तों, यहां पर आपने देखा कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के पांच इंपॉर्टेंट आपके एडवांटेज थे। पहला कि अबायोटिक स्ट्रेस से रेजिस्टेंट होते हैं, दूसरा इन्हें हर्बिसाइड पेस्टिसाइड की जरूरत नहीं पड़ती, तीसरा पोस्ट हार्वेस्टर लॉस यहां पर कम होंगे, चौथा आपका मिनरल यूजेज एफिशिएंट हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से आपका सॉइल की फर्टिलिटी लंबे टाइम तक बरकरार रह पाएगी। पांचवा आपका इनकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी एनहेंस हो जाएगी, जैसे कि आपका विटामिन ए एनरिच होते हैं गोल्डन राइस, 2019 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। ओके, सो नोट भी कर सकते हैं आप लोग।
In addition to these uses, GM has been used to create tailor-made plants to supply alternative resources to industries in form of starches, fuels and pharmaceutical. Tailor made plants क्या होते हैं? टेलर मेड प्लांट्स का ये मतलब है टेलर मेड आपकी मेडिसिन भी बनाई जाती है, जिनको आप लोग क्या कहते हैं, पर्सनलाइज्ड मेडिसिन। ये आपका बहुत ही नया कंसेप्ट है। काफी लोगों में एक तरीके की मेडिसिन बेहतर असर करती है और काफी लोगों में दूसरे तरीके की मेडिसिन बेहतर असर करती है। और ये हमें पता कैसे लगेगा? ये डॉक्टर्स को पता लगेगा एक ऑर्गेनिज्म के जीनोम को चेक करके। सो इसीलिए जो है हर देश की सरकार इस पर काम कर रही है कि जैसे आपका आधार कार्ड बना है वैसे ही आपकी जीनोम चिप्स बने, जिसमें आपके पूरे जीनोम को एनकोड करके डाला जा सके। जैसे ही आप उन जीनोम चिप्स को या माइक्रो चिप्स को एनालाइज करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपका जीनोम किस टाइप का है, और उस हिसाब से आपको स्पेसिफिक मेडिसिन दी जाएंगी जो कि आप पर तुरंत असर करें। इन्हें आप लोग कहते हैं टेलर मेड मेडिसिन अप्रोच या फिर पर्सनलाइज्ड मेडिसिन अप्रोच, यानी अलग-अलग बंदों के लिए अलग-अलग मेडिसिन अलग-अलग आपके कॉन्सेंट्रेशन में जो उनको बिल्कुल सूटेबल रहे उनके लिए। सिमिलरली टेलर मेड प्लांट का मतलब एक ऐसे प्लांट को मैं तैयार करूं जो वो चीज बनाए जो मुझे चाहिए। समझ लो मुझे बहुत एफिशिएंट स्टार्च प्रोडक्शन करनी है तो मैं उसके लिए जो इंपॉर्टेंट आपके जीन हैं जो आपके स्टार्च स्टोरेज में हेल्प करते हैं मैं उनको इंसर्ट करा दूंगा। अगर मुझे इंपॉर्टेंट फ्यूल्स चाहिए तो मैं उनसे रिलेटेड जीन्स जो है आपके डालूंगा। अगर मुझे कोई इंपॉर्टेंट मेडिसिन या कोई इंपॉर्टेंट एंजाइम चाहिए तो मैं उससे रिलेटेड जो जीन है वो आपका इंसर्ट करा दूंगा और आपके प्लांट को मॉडिफाई कर दूंगा। That is something that you need to note over here. तो आपका टेलर मेड जो अप्रोच है ये बिल्कुल कस्टमाइज्ड अप्रोच रहता है, ये आप जैसा बोलोगे वैसा हो जाएगा। Some of the applications of biotechnology in agriculture that you will study in detail is the production of pest resistant plant. Second point हमने क्या पढ़ा था कि केमिकल पेस्टिसाइड पर आपके रिलायंस को कम करता है, यानी आपके प्लांट जो है वो ऑलरेडी पेस्ट रेजिस्टेंट होंगे तो आपको पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड स्प्रे नहीं करने पड़ेंगे। Which could decrease the amount of pesticide used, यानी आपको फिर पेस्टिसाइड यूज करने ही नहीं पड़ेंगे। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉक्सिक केमिकल है आपका इंसेक्ट के लिए वो है आपका बीटी टॉक्सिन। यहां पर बीटी जो वर्ड है ये आपके बैक्टीरिया के नाम से लिया गया है। सो बीटी का मतलब होता है बी फॉर योर बेसिलस। अब बेसिलस है इसका मतलब रॉड शेप बैक्टीरिया है, इसका मतलब it is a bacteria, and T is the species that is thuringiensis. So BT toxin जो है ये आपका बेसिलस थुरिंजिएंसिस नाम के एक बैक्टीरिया से आपका लिया जाता है। सो बीटी टॉक्सिन को बनाने वाला जो जीन है, ये जीन आप लोग निकालेंगे बैक्टीरिया से, इसे क्लोन करेंगे और इसे प्लांट के अंदर डाल देंगे with the help of vectors, और प्लांट में जब ये जीन एक्सप्रेस करेगा तो वहां पर भी क्या होगा, आपका पेस्ट रेजिस्टेंट प्रोवाइड कर देगा आपके प्लांट को।
Okay, so without the need of insecticide और पेस्टिसाइड आपका इंसेक्ट और पेस्ट रेजिस्टेंस यहां पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। In effect created a biopesticide. So आपने क्या कर दिया, आपने एक बायोपेस्टिसाइड क्रिएट कर दिया, यानी आपका पेस्टिसाइड प्रेजेंट है आपके ऑर्गेनिज्म के अंदर ही, सो उसको ऊपर से केमिकल छिड़कने की कोई जरूरत नहीं है। सो इस तरीके से आपने बीटी टॉक्सिन को यूज करके काफी सारे इंपॉर्टेंट क्रॉप बना लिए हैं, जैसे BT cotton which is the most common, जो कि हम लोग पढ़ेंगे इस लेक्चर में, then BT corn, then BT rice, BT tomato, BT potato, BT soybean, BT brinjal, काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें आपकी बीटी से बन चुकी हैं। यानी इस corn, rice, tomato, potato, cotton के ऊपर इंसेक्ट्स या पेस्ट नहीं आएंगे। सो बीटी कॉटन की यहां पर डिटेल में चर्चा करते हैं, जो कि सबसे पहले बनाया गया था। सो, कुछ स्ट्रेन्स जो होते हैं आपके बैसिलस थुरिंजिएंसिस के, यानी बीटी आपके बैक्टीरिया के, ये प्रोटीन्स बनाते हैं। ओके, कुछ स्ट्रेन्स प्रोटीन बनाते हैं, हम उन्हीं स्ट्रेन्स को यूज करेंगे, उन्हीं से हम लोग जो है जीन ऑफ इंटरेस्ट निकालेंगे। ओके, सो ये क्या करते हैं, ये जो प्रोटीन है ये कुछ इंसेक्ट को किल कर देते हैं, सच एज लेपिडोप्टेरा, जैसे कि आपका कॉटन, यू नो लेपिडोप्टेरा जो कि टोबैको बडवॉर्म होता है और आर्मी वॉर्म होता है। उसके बाद आप करते हैं कोलियोप्टेरा को, जिसमें आपके बीटल आते हैं, और डिप्टेरा जिसमें आपके फ्लाई और मॉस्क्यूटो आते हैं। अगर आपको याद हो लिविंग वर्ल्ड चैप्टर 1, तो वहां पर आपका हाउस फ्लाई की आपको पूरी की पूरी टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट दी गई है, वहां पर उसे आप डिप्टेरा के अंदर पढ़ते हैं। अगर आपको याद हो आप उसे डिप्टेरा के अंदर पढ़ते हैं। So it is the particular category जिससे आपका फ्लाई बिलोंग करती है, उसी में आपका मॉस्किटो भी प्रेजेंट रहेगा। सो, कुछ लेपिडोप्टेरा पे ये असर कर सकता है, जैसे बडवॉर्म और आर्मी वॉर्म, कुछ कोलियोप्टेरा पे जैसे कि आपके बीटल्स, और कुछ डिप्टेरन्स पे जैसे कि आपका फ्लाई और मॉस्किटो। सो बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्या करता है, प्रोटीन क्रिस्टल्स बनाता है during a particular phase in their growth, यानी जब बैक्टीरिया जब ग्रो करेगा तो आपके प्रोटीन क्रिस्टल बनेंगे, और इस क्रिस्टल में क्या रहता है, एक टॉक्सिक सब्सटेंस रहता है विच इज इंसेक्टिसाइडल। यानी ये जो प्रोटीन का क्रिस्टल है ये इंसेक्टिसाइडल है, जैसे ही इंसेक्ट इसे खाएगा आपका वो किल हो जाएगा। So why does this toxin not kill the bacillus? अगर बैसिलस के अंदर ये प्रोटीन बन रहा है तो बैसिलस को क्यों नहीं मारता? इसका रीजन है क्योंकि ये आपके इनएक्टिव होते हैं इन द बैक्टीरिया इटसेल्फ। ये प्रोटॉक्सिन्स की फॉर्म में आपके सिंथेसाइज किए जाते हैं, यानी ये जब बनते हैं तो एक्टिव नहीं होते। इनको एक्टिव करने के लिए क्या चाहिए, अल्कलाइन पीएच चाहिए, यानी कि बेसिक पीएच चाहिए, और वो बेसिक पीएच कहां मिलेगा, आपके इंसेक्ट के गट के अंदर। यानी कि जब इंसेक्ट ने प्लांट का छोटा सा पार्ट अगर समझ लो खा लिया, तो जैसे ही वो इंजेस्ट करेगा उस बीटी को भी, प्लांट के हर सेल में अब आपका वो पर्टिकुलर जीन एक्सप्रेस हो रहा है। सो क्या हुआ, उसके साथ साथ उसने क्या किया, उस क्रिस्टलाइज प्रोटीन को भी इंजेक्ट कर लिया और क्या हुआ, इनएक्टिव जो टॉक्सिन था बॉडी में चला गया। अब जैसे ही वो गट के पास पहुंचेगा, इंसेक्ट के गट में जैसे ही पहुंचा, वो इनएक्टिवेटेड टॉक्सिन वो एक्टिवेट हो गया due to the alkaline pH of gut, जो कि उन क्रिस्टल्स को, प्रोटीन क्रिस्टल्स को सॉल्युबलाइज कर लेंगे और आपका टॉक्सिन बाहर आ जाएगा। जो एक्टिवेटेड टॉक्सिन है ये मिडगट के सरफेस पर बाइंड कर देगा, यानी एपिथेलियल सेल सरफेस किसका बना होता है, एपिथेलिया का। So that is very very common thing. So जो आपका मिडगट होता है एक पर्टिकुलर इंसेक्ट का, उसके एपिथेलियल सेल सरफेस पर बाइंड कर जाएगा आपका ये टॉक्सिन और वहां पर छेद क्रिएट कर देगा। इस छेद क्रिएट होने की वजह से आपके उस पर्टिकुलर इंसेक्ट का जो एपिथेलिया होता है वहां पर स्वेलिंग होती है और लाइसिस हो जाती है, जिसकी वजह से आपके इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। सो क्या हुआ, बैक्टीरिया में आपका अल्कलाइन पीएच नहीं था तो वहां पे प्रोटॉक्सिन आपका इनएक्टिव पड़ा हुआ है। जैसे ही इंसेक्ट ने उसे इंजेक्ट किया, उसके गट में जाते ही अल्कलाइन पीएच की प्रेजेंस में आपका प्रोटीन क्रिस्टल सॉल्युबलाइज हुआ, टॉक्सिन आपके बाहर निकले, टॉक्सिन आपके मिड गट की एपिथेलियल पर बाउंड हुए और उन्होंने वहां पर छेद करना स्टार्ट कर दिया, जिसकी वजह से आपका पूरा का पूरा गट लाइज हो गया। ओके, परफोरेशंस वहां पर बन गई और आपका आखिर में क्या हुआ, इंसेक्ट की डेथ हो गई। सो स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिन जो है ये आपके अलग-अलग तरीके के बीटी स्ट्रेन से आइडेंटिफाई किए जाते हैं, आइसोलेट किए जाते हैं और उसके बाद क्रॉप में डाले जाते हैं। ओके, सो इन जीन्स को आप जब आइसोलेट करते हो तो उनकी जीन्स की चॉइस जो डिपेंड होती है वो किस पे डिपेंड होती है, वो क्रॉप पे डिपेंड होती है as well as targeted pest पे, क्योंकि बीटी का जो टॉक्सिन है ये बहुत स्पेसिफिक होता है। Okay, so BT toxin is insect group specific, यानी आप अगर स्पेसिफिक टॉक्सिन लोगे, स्पेसिफिक क्रॉप में उसे इनकॉर्पोरेट कराओगे, समझ लो आपका एक कॉटन है जिस पर आपके कॉटन बॉल वॉर्म्स बहुत ज्यादा अटैक करते हैं। ओके, सो आप उसमें कौन सा टॉक्सिन डालोगे, आप उसमें क्राई वन ए सी या फिर क्राई टू ए बी डालोगे, जिससे वो स्पेसिफिकली कॉटन बॉल वॉर्म्स को मारे। अगर समझ लो आपके कॉटन बॉल वॉर्म्स अटैक कर रहे हैं एक पर्टिकुलर क्रॉप पे और आपने डाल दिया है क्राई वन ए बी जीन नाम का टॉक्सिन, तो टॉक्सिन तो है लेकिन क्या वो क्रॉप को बचा पाएगा? द आंसर इज नो, क्योंकि ये जो आपका टॉक्सिन है ये कॉर्न बोरर के लिए है, ये आपका कॉटन बॉलवॉर्म के लिए है ही नहीं। सो आपका क्या होगा, आपका इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टी तो वहां पर है लेकिन किसी और इंसेक्ट के लिए, लेकिन क्रॉप का लॉस आपका हो जाएगा। So since they are insect group specific, तो आपको जो है बेसिकली स्पेसिफिक क्राई जीन्स को आइसोलेट करके यहां पर डालना पड़ता है। जैसे क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी जो है बेसिकली ये आपके कॉटन बॉल वॉर्म्स को किल करेंगे, जबकि आपका क्राई वन ए बी जो है ये आपका कॉर्न बोरर को आपका अफेक्ट करेगा। सो याद कैसे रखना है इस चीज को, सारे के सारे इनिशियल वर्ड्स यानी ए बी और वन ये जिसमें आएंगे उसके अटैक किए जाने वाले इंसेक्ट का नाम भी छोटा होगा। सो क्राई वन और ए बी यहां पर है, so corn borer, cotton bollworm का नाम बड़ा है। सो इसमें क्या होगा, एक ना एक आपका बड़ा आपको अल्फाबेट देखने को मिलेगा, या तो आपको ए के साथ बी नहीं सी देखने को मिलेगा, या फिर वन नहीं टू देखने को मिलेगा, तो ये बड़े नाम वाले पे अटैक करेगा। जैसे क्राई वन ए सी Cry two A B. तो यहाँ पे कोई ना कोई चीज आपकी बड़ी है, प्रिमिटिव नहीं है, सो ये कॉटन बॉल वॉर्म पर अटैक करेंगे। So they are insect group specific, ये बात आपको याद रखनी है। अब देखो ये कॉटन बॉल है, पहली चीज आपके कॉटन बॉल वॉर्म ने आपकी इन्फेक्ट कर दी है। सो जो ए है ये आपका इन्फेक्टेड है, देखो यहाँ पर आपकी कॉटन बॉल आपको दिखाई नहीं दे रही, व्हाइट कलर का कुछ भी नहीं है। लेकिन जो सेकंड है ये आपका फुल्ली मैच्योर कॉटन बॉल है, जहां पर आपको कॉटन दिखाई दे रही है। सो यहां पर क्या होता है बेसिकली, यहां पर बात आपकी ये है कि अगर कॉटन बॉल वॉर्म अटैक कर गया तो आपकी पूरी की पूरी क्रॉप को नष्ट कर देगा, लेकिन अगर इसको आपने इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टी से इंड्यूस करवा दिया तो आपको बहुत बेहतर तरीके से अपनी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, क्रॉप ग्रोथ आपको बेहतर तरीके से देखने को मिलेगी। पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट, जैसा कि हमने बताया आपका you know BT cotton that is also a pest resistant plant, लेकिन इसके अलावा आपके टोबैको में भी आप लोग पेस्ट रेजिस्टेंस देख सकते हैं। सो सेवरल नेमाटोड आपके जो पैरासाइट होते हैं ये आपके काफी सारे प्लांट, एनिमल और ह्यूमंस पर भी आपके you know impact करते हैं और डिजीज कॉज करते हैं। एक नेमाटोड है जिसका नाम है मेलोडिजीनी इनकग्नीशिया। ये जो आपका नेमाटोड है ये रूट ऑफ टोबैको प्लांट को इंपैक्ट करता है और उसकी यील्ड को रिड्यूस कर देता है। यानी नेमाटोड जो होते हैं आपके वॉर्म्स जो होते हैं ये प्लांट, एनिमल्स और ह्यूमंस में भी डिजीज कॉज करते हैं। जैसे आपने वुचेरिया बैंक्रॉफ्टाई के बारे में सुना हुआ है, आपने बेसिकली एस्केरियास के बारे में सुना हुआ है। तो ये सारे बीमारियां कॉज करने में बहुत बहुत सक्षम होते हैं। इसी तरीके से आपका टोबैको में मेलोडिजीनी इनकग्निशिया नाम का एक नेमाटोड होता है जो कि उसके रूट को स्पेसिफिकली इंपैक्ट करता है, ओके, और उसकी you know productivity को घटा देता है। सो यहां पर एक स्ट्रेटजी आप लोग अपनाते हैं जिससे कि आप लोग इस, अ, इनकग्निशिया के इन्फेस्टेशन को कम कर सकें, दैट इज आरएनए इंटरफेरेंस और द आरएनएआई टेक्नोलॉजी। इसके पीछे का बेस मैं आप लोगों को बता देता हूं, अगर वो बेस क्लियर हो गया तो आप लोग चीजों को आसान तरीके से आइडेंटिफाई कर पाओगे। आप जब आपके डीएनए को देखते हो, so that is double stranded, okay, so this is the DNA that you talk of. This DNA when it is expressed it is initially converted into mRNA. और एमआरएनए कैसा होता है? एमआरएनए आपका सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। इस सिंगल स्ट्रैंडेड एमआरएनए पर जब आपका बेसिकली काफी सारे you know ribosome bind करते हैं तब जाके आपका प्रोटीन यहां पर बनता है विद द ट्रांसलेशन प्रोसेस। ये आप सबको पता है। सो यहां पर क्या हुआ, ये जो एमआरएनए है, ये जो आपका इंपॉर्टेंट एमआरएनए है, ये प्रोटीन कब बना पाएगा? जब ये सिंगल स्ट्रैंडेड हो। आप क्या करते हो, आप यहां पर एक कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए को भेज देते हो इस पर्टिकुलर स्ट्रैंड के पास। अगर आपने यहां पर एक कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए को भेजा तो वो यहां पर बाइंड हो जाएगा, बिकॉज दीज आर कॉम्प्लीमेंट्री। अगर सिंगल स्ट्रैंडेड नहीं रहेगा आरएनए तो क्या उस पर राइबोसोम बाइंड कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। क्या आपका प्रोटीन बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। अगर आपका जो एंड में प्रोटीन जो कि इन्फेक्शन कॉज कर रहा था, अगर आपका वही नहीं बना तो क्या आप बीमारी कॉज कर पाओगे? ऑब्वियसली नहीं कर पाओगे। सो ये प्रोटीन को बनने से रोकना इज आवर प्राइम मोटो, और प्रोटीन बनने से रोकने के लिए आपको क्या करना है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को कन्वर्ट कर देना है इनटू double stranded RNA. और अगर आपने ये कर दिया तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए क्या हो जाएगा आपका, इनएक्टिवेट हो जाएगा। Okay, this is called as RNA interference technology, क्योंकि आपने इसमें क्या कर दिया है, आपने इसमें आरएनए को इंटरफेयर कर दिया है। ये जो यहाँ पर एमआरएनए बना था आपने इसको इंटरफेयर कर दिया है, जिस वजह से ये आगे you know अपना काम ठीक से ना कर पाए। Okay, so that is the novel strategy जिसके बारे में अब आप लोगों को यार बहुत आसान तरीके से सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ये आपका आरएनए आ कहां से सकता है, एक आपका ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। आरएनए कहां से आ सकता है, या तो किसी ऐसे वायरस से आप लोग आरएनए इंसर्ट करा सकते हो प्लांट में जिस वायरस का जेनेटिक मटेरियल ही आरएनए हो। आरएनए का सोर्स क्या होगा, आरएनए का सोर्स वही तो हो सकता है जो आरएनए बनाता हो। सो एक तो वायरस हो सकता है, क्योंकि आपका 99.99% of the organisms in this world contains DNA as the genetic material. बचे हुए 0.01% कौन है, आपके वायरसेस जिनमें RNA acts as a genetic material. So ये आपका ये कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड आपका डोनेट कर सकता है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, यहां पर आपके ट्रांसपोजोन्स प्रेजेंट रहते हैं। ट्रांसपोजोन्स यानी आपके ट्रांसपोजेबल जेनेटिक एलिमेंट्स, जिनको आप लोग मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स भी कहते हो। यानी ऐसे जीन, ऐसे एलिमेंट्स जो आपके ट्रांसफर हो सकते हैं from one place to the another place, इन्हें आप मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट बोलते हो। मैं थोड़ी खाली जगह ढूंढ लेता हूं, उसमें मैं आपको इलेबोरेट कर दूंगा। ऑल राइट, समझ लो यहां पे करते हैं हम लोग। ये समझ लो आपका डीएनए है। अब ट्रांसपोजोन क्या होते हैं, transposon are transposable genetic element, यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने वाले। ये आपके डिस्कवर किए थे बारबेरा मैकक्लिंटॉक नाम के साइंटिस्ट ने। अपने टाइम की बहुत बड़ी साइंटिस्ट थी बारबरा मैकक्लिंटॉक, और इस डिस्कवरी के लिए इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया। So it is very important thing to note. So यहां पर क्या होता है दोस्तों, आपका जो ट्रांसपोजेबल जेनेटिक एलिमेंट है ये एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है in the same genetic material. समझ लो ये आपका पूरा का पूरा जेनेटिक मटेरियल है, ये आपका पूरा का पूरा जीनोम है, और आपका ये है ट्रांसपोजेबल जेनेटिक एलिमेंट। सो ये क्या हो सकता है, ये आपका डीएनए की फॉर्म में ट्रांसफर हो सकता है, यहां से कट के यहां पे ज्वाइन हो सकता है। So this is transferable, so it is mobile genetic element. काफी क्या होते हैं, काफी होते हैं आपके रेट्रो ट्रांसपोजोन्स। रेट्रो ट्रांसपोजोन्स यानी ऐसे ट्रांसपोजेबल जेनेटिक एलिमेंट्स, ऐसे ट्रांसपोजोन्स जो कि बेसिकली क्या करते हैं, आपके रेट्रो होते हैं नेचर में, यानी कि ये पहले क्या करेंगे, ये पहले आपका आरएनए बनाएंगे, ये पहले आपका आरएनए बनाएंगे, फिर आपका डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बनाएंगे, फिर ट्रांसफर होंगे। सो आपके सिंपल वाले डीएनए क्या हुए, यहां से कटे, यहां पर जाकर अटैच हो गए।
These are normal transposons. Okay, काफी क्या होते हैं, रेट्रो ट्रांसपोजोन्स होते हैं, यानी ये पहले डीएनए के फॉर्म में नहीं कन्वर्ट हो जाएंगे, ये पहले आरएनए बनाएंगे, फिर डीएनए बनाएंगे, फिर यहां पर जुड़ेंगे। सो ये जो आरएनए है ये भी आपका आरएनए इंटरफेरेंस में काम आ सकता है। सो दो इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं आपके आरएनए की, पहला आपका वायरस और दूसरा आपका ट्रांसपोजोन्स, क्योंकि जो इसमें से आपके रेट्रो ट्रांसपोजोन्स होंगे जो आरएनए इंटरमीडिएट बनाकर फिर ट्रांसफर होते हैं, वो वाले रेट्रो ट्रांसपोजोन्स का आरएनए यहां पर यूज किया जा सकता है to interfere this mRNA. Okay, so अब ये चीज आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, आपको सिर्फ देखना है, बातों को सुनना है सिर्फ। RNAi takes place in all eukaryotic organism, her eukaryote में पाया जाता है, चाहे आपका प्रोटोजोवन हो, चाहे आपका फंगस हो, चाहे प्लांट हो, चाहे एनिमल हो, सब में आपका ये पाया जाएगा without any exception, and it is the method of cellular defence. यानी समझ लो आपकी बॉडी में कोई ऑर्गेनिज्म आ गया, कोई फॉरेन ऑर्गेनिज्म आ गया, अगर वो फॉरेन ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी में आकर खुद के प्रोटीन बनाना चाहता है तो उसे क्या करना पड़ेगा, उसे अपने आरएनए को एक्सप्रेस कराना पड़ेगा। आप लोग क्या करो, एक कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए वहां पर बाइंड करा दो, इस आरएनए को साइलेंस करा दो, तो आपका जो है पैथोजन आपकी बॉडी पर बेहतर अटैक नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो कोई प्रोटीन ही नहीं बना पाएगा। So this technology, this technique is adapted by each and every eukaryotic cell without any exception. Okay, so इस मेथड में क्या होता है, आपकी साइलेंसिंग हो जाती है स्पेसिफिक एमआरएनए की, क्योंकि आपका complementary double stranded RNA molecule bind कर जाता है उस पर्टिकुलर एमआरएनए के साथ, तो आपकी ट्रांसलेशन नहीं हो पाती। इस प्रोसेस को आप लोग साइलेंसिंग बोलते हो। तो इस आरएनए का जो सोर्स होता है ये क्या हो सकता है, ये आपका वायरल इंफेक्शन हो सकता है, क्योंकि वायरस में RNA is the genetic material, या फिर आपके मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट या ट्रांसपोजोन या ट्रांसपोजेबल जेनेटिक एलिमेंट ये हो सकते हैं, जहां पर आपका आरएनए इंटरमीडिएट बने, यानी कि स्पेसिफिकली इन्होंने किसकी बात कर दी है, रेट्रो ट्रांसपोजोन्स की बात कर दी है। So using Agrobacterium vectors, Agrobacterium vectors आपके बहुत इंपॉर्टेंट थे, हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि इनके अंदर एक प्लाज्मिड होता है जिसका नाम होता है टीआई प्लाज्मिड। ओके, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस के अंदर टीआई प्लाज्मिड नाम का एक प्लाज्मिड था जो कि आपके प्लांट के अंदर डीएनए ट्रांसफर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो एग्रोबैक्टीरियम के टीआई प्लाज्मिड या वेक्टर को यूज करके आप लोग क्या कर सकते हैं, नेमाटोड के खिलाफ स्पेसिफिक जीन्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस कर सकते हैं प्लांट के अंदर। ओके, सो डीएनए जो है उसको जब आप इंसर्ट करेंगे तो वो दोनों के दोनों आपके सेंस और एंटी सेंस आरएनए तैयार करेगा। इनमें से एक जो स्ट्रैंड है जो आपका आरएनए के साथ कॉम्प्लीमेंट्री है वो वहां पर जाकर बाइंड कर लेगा और आपका क्या होगा, बेसिकली डबल स्ट्रैंडेड आरएनए तैयार हो जाएगा, यानी आरएनए इंटरफेरेंस आपका सक्सेसफुल हो जाएगा और एमआरएनए आपका एक्सप्रेस करके प्रोटीन नहीं बना पाएगा और आपका बेसिकली वो इंफेक्शन कॉज नहीं कर पाएगा।
ओके, सो इस वजह से आपका पैरासाइट जो है वो सर्वाइव नहीं कर सकता ट्रांसजेनिक होस्ट के अंदर जिसमें आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक है, क्योंकि बेसिकली वहां पर क्या हुआ, वहां पर आपका अगर वो कोई अपना इंपॉर्टेंट प्रोटीन ही नहीं बना पा रहा है, so at the end of the day क्या होगा, वो आपका सर्वाइव नहीं कर पाएगा, बिकॉज उसे खुद के सर्वाइवल के लिए भी तो प्रोटीन चाहिए ना। सो अगर आपका नेमाटोड अगर कोई इन्फेक्ट भी कर देगा प्लांट को तो वहां पर सर्वाइव नहीं कर पाएगा। सो इस वजह से आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट जो है ये खुद को प्रोटेक्ट कर लेता है from the parasite. This is the most important thing that you need to note from this lecture. Alright, so RNA interference इसीलिए आपका इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप टोबैको के रूट को देख सकते हैं। इस टोबैको के रूट पर इन्फेक्ट कौन कर रहा था, आपका मेलोडीजीनी इनकग्निशिया। यहां पर आप लोग देखोगे किस तरीके से अजीब अजीब के यहां पर जो है आपके ट्यूमर लाइक स्ट्रक्चर बन गए हैं। इससे आपकी ओवरऑल जो बेसिकली ग्रोथ है वो कम हो जाती है। So root of typical control plant, transgenic plant 5 days after deliberate infection of nematode but protected through novel mechanism. यानी यहां पर अगर आपने इसको रूट को प्रोटेक्ट कर दिया है तो ये बिल्कुल साफ सुंदर अच्छी आपको दिखाई दे रही है। ओके, आरएनए इंटरफेरेंस मैकेनिज्म बहुत बेहतर तरीके से काम कर गया और ये आपकी इन्फेक्टेड रूट है। ओके, सो इन दोनों में आप लोग फर्क देख सकते हो। तो इस हिसाब से इनकी प्रोडक्टिविटी में भी बहुत फर्क आता है। बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशंस इन मेडिसिन, यानी मेडिसिन में या फिर बायोफार्मास्यूटिकल्स में क्या इंपॉर्टेंट रोल है आपके बायोटेक्नोलॉजी का, वो हम यहां पर देखने वाले हैं। So recombinant DNA technology processes have made immense impact in the area of health care by enabling mass production of safe and more effective therapeutic drugs. यानी सेफ और बहुत इफेक्टिव थेराप्यूटिक ड्रग्स को बनाने के लिए आपका रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा योगदान है। क्यों? क्योंकि आप जब कोई प्रोडक्ट बनाते हो बायोरिएक्टर्स में, उसके बाद आप करते हो डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, यानी आप चीजों को बहुत अच्छे तरीके से प्योरीफाई करते हो, उनको टेस्ट करते हो, उसके बाद उन्हें पैक करके कमर्शियलाइज करते हो। यानी किसी भी चीज में आप लोग रिस्क नहीं लेते, बिल्कुल अच्छे तरीके से चीजें होती हैं। रिकम्बिनेंट थेराप्यूटिक्स जो हैं ये आपकी कोई भी अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स आपकी बॉडी में जनरेट नहीं करती। समझ लो कि आपका ह्यूमन इंसुलिन है, आपको पता है कि जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनकी बॉडी में बेहतर तरीके से इंसुलिन नहीं बनता, तो उन्हें इंसुलिन के इंजेक्शन की जरूरत पड़ती है। कुछ साल पहले ये इंसुलिन कहां से आता था? ये आपके काटे हुए जो आपके कैटल्स होते थे या पिग्स होते थे उनके पेनक्रियाज से आता था, बिकॉज पेनक्रियाज के जो बीटा सेल्स हैं वो आपके इंसुलिन बनाएंगे सारे के सारे इंपॉर्टेंट मैमल्स के अंदर। सो आप क्या करते थे, या तो आप काउ से इंसुलिन लोगे, कोई अगर बेसिकली आपका काउ को अगर काट रहा है बीफ के लिए तो उसके पेनक्रियाज से इंसुलिन निकाल कर बेचा जाता था मार्केट में। पहली बात तो वो बहुत अच्छे तरीके से प्योरीफाइड नहीं होता था, दूसरी बात वो दूसरे एनिमल से आया है और वो एक प्रोटीन है। अगर दूसरे एनिमल से प्रोटीन आया है उसमें एक दो अमीनो एसिड का फर्क रहता था, जब वो हमारी बॉडी में आएगा तो हमारी बॉडी के इम्यून सेल्स उसको फॉरेन प्रोटीन की तरह ट्रीट करेंगे और हमारी बॉडी में कोई ना कोई इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन उसके खिलाफ जनरेट हो जाएगी, यानी वो इंसुलिन हमारी बॉडी में ठीक से काम नहीं कर पाएगा। अगर आपने पिग से लिया तो पिग का भी थोड़ा सा अनरिलेटेड इंसुलिन होगा, तो हम लोगों में वो भी रिएक्शन शो करेगा। लेकिन अगर हम एक बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया इंसुलिन कैसे बनाता है? हमने बैक्टीरिया के अंदर ह्यूमन इंसुलिन का जो जीन डाला उसी के रिस्पेक्ट में बैक्टीरिया ने हमें इंसुलिन बना के दिया, यानी सारे अमीनो एसिड आपके उसी सीक्वेंस में, सेम सीक्वेंस में बनेंगे जो कि हमारे जीन में प्रेजेंट है। और जीन कहां से लिया गया है? ह्यूमन से। यानी आपका जो इंसुलिन बनेगा वो बिल्कुल सटीक बनेगा जैसा आपका ह्यूमन के अंदर होता है। तो इसमें आपकी कोई भी इररिलेवेंट रिएक्शन, इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स आपकी बॉडी में जनरेट नहीं होते और आप उन, अ, मेडिसिन्स को, आप उन बेसिकली फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को बहुत बेहतर तरीके से यूज कर सकते हो। आज तक आपकी 30 रिकम्बिनेंट ऐसी थेराप्यूटिक ड्रग्स हैं जो आपकी अप्रूव कर दी गई हैं फॉर द ह्यूमन यूज, और इसमें से आपकी इंडिया में 12 जो है करंटली मार्केट में अवेलेबल है, including the human recombinant insulin. So insulin किस तरीके से बनाया जाता है, देखो अगर आपको डायबिटीज है बेसिकली तो इंसुलिन आपको रेगुलर टाइम इंटरवल्स पर लेना होगा। सो यहां पर क्या है कि अगर आप आइसोलेट करते हो इंसुलिन को किसी अदर एनिमल से तो वो आपकी बॉडी में इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन शो करेगी, because insulin is a proteinaceous hormone, और किसी और ऑर्गेनिज्म का प्रोटीन अगर आपकी बॉडी में आ रहा है तो आपके इम्यून सेल्स जाग जाएंगे और बोलेंगे it is a foreign protein, it is not our own protein, so let's kill it. Okay, and after that you will be facing a lot of immunological problems and disturbances in your body. So what is important over here कि अगर आप बैक्टीरिया को यूज करते हैं ह्यूमन इंसुलिन बनाने के लिए तो उसमें आपका खुद का जीन डाला हुआ है, सो क्या होगा, आपका पूरा प्रोसेस सिंपल हो जाएगा। आप लोग बैक्टीरिया को लार्ज क्वांटिटी में उगा पाओगे इन द बायोरिएक्टर, ग्रो कर पाओगे, कल्चर कर पाओगे, and at the end of the day आप लोग बहुत सारी इंसुलिन जो है उससे बना पाओगे विदाउट एनी एडवर्स इफेक्ट और अनवांटेड रिएक्शंस। सो इंसुलिन जो डायबिटीज में यूज होती है ये आपका सबसे पहले पेनक्रियाज से आइसोलेट करी जाती थी कैटल्स और पिग के। ओके, सो क्योंकि एक अदर एनिमल सोर्स से आ रही है, सो कुछ पेशेंट में आपकी जो है एलर्जी हो जाती थी या फिर अलग-अलग टाइप के इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन इन्हें देखने को मिलते थे just because of the entry of this foreign protein. So insulin में आपकी दो शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड चेन्स प्रेजेंट होती हैं, चेन ए और चेन बी, जो कि आपको यहां पर देखने को मिल रही हैं। So this particular peptide is chain A which is present over here, this one is the chain B. So ये वाली आपकी चेन ए है और ये वाली चेन बी है जो आपको यहां पर देखने को मिल रही है। ओके, और इन दोनों के बीच में जो आपकी ये रहती है, जो इन दोनों को कनेक्ट करने का काम करती है, ये आपकी क्या है बेसिकली, ये आपकी चेन सी होती है जो कि आपकी इनएक्टिव इंसुलिन में प्रेजेंट रहती है। जब इंसुलिन आपका एक्टिव हो जाएगा बेसिकली तो यहां पर क्या हो जाएगा, आपका चेन्स, आपकी सी पेप्टाइड जो है, सी चेन जो है ये हट जाएगी। सो यहां पर क्या हुआ देखो, maturation of pro insulin into insulin. Pro insulin में क्या है आपका चेन ए भी अटैच्ड है, चेन बी भी अटैच्ड है, और इन दोनों को ज्वाइन करने का, लिंक करने का काम कौन कर रहा है, चेन सी।
लेकिन जब आपका बेसिकली इनकी मैचुरेशन होगी तो चेन सी को आप लोग हटा दोगे और चेन ए और बी जो है इन दोनों में आपकी अटैचमेंट हो जाएगी वाया डाइसल्फाइड लिंक। ये डाइसल्फाइड लिंक दो अलग-अलग टाइप के होते हैं। पहला जो आपके दो अलग-अलग चेन्स के बीच में हो रहा है, ओके, दो अलग-अलग चेन्स के बीच में है, समझ लो this is chain A, this is chain B. अगर इनके बीच में डाइसल्फाइड बॉन्ड है so it is inter chain disulphide. Inter मतलब दो चेन्स के बीच में, लेकिन काफी बार सेम चेन में ही आपको डाइसल्फाइड ब्रिज देखने को मिल जाती है, that is called as intra disulphide bridge. So यहां पर अगर आप देखोगे तो इस चेन ए में आपका इंट्रा है, ए, अ, और इसमें बी में आपका बेसिकली इंटर है, यहां पर आपको देखने को मिल रहा है। सिमिलरली ये आपके इंटर डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं, ये आपका इंट्रा डाइसल्फाइड बॉन्ड है। Okay, so basically A peptide और बी पेप्टाइड 21 अमीनो एसिड और 30 अमीनो एसिड की बनी हुई होती है रेस्पेक्टिवली, और सी जो है ये आपका रिमूव कर दिया जाता है to activate the insulin. So to convert the pro insulin into insulin आपका सी चेन का रिमूव होना जरूरी है। So they are linked together by disulphide bridges, ये आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि insulin is a protein, protein is formed up of what? Amino acid, और अमीनो एसिड में आपके कुछ इंपॉर्टेंट अमीनो एसिड होते हैं जिनमें सल्फर पाया जाता है। वो जो आपके सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड है वो डाइसल्फाइड ब्रिज बनाने में इंपॉर्टेंट होते हैं। तो डाइसल्फाइड ब्रिज किससे बनेगी? आपके sulphur containing amino acid cysteine residues के बीच में बनेगी। ये आपको यहां पर नोट करना है, this is important, not given in NCERT, so you can utilise this. और दूसरा सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड होता है आपका मिथायोनिन, जो कि यूजुअली आपका डाइसल्फाइड बॉन्ड नहीं ही बनाता, राइट। सो मेन जो आपकी डाइसल्फाइड बॉन्ड बनती है वो सिस्टीन से बनती है। So in mammals including humans, insulin is synthesized as a pro hormone, यानी ज्यादातर मैमल्स में आपकी प्रो हार्मोन के फॉर्म में इंसुलिन बनता है। जैसे आपके प्रो एंजाइम होते हैं, जैसे you know आपका पेप्सिनोजन, सो उसके एंड में जन है, it means that it is a zymogen, यानी इनएक्टिव एंजाइम, तो उसको आप पेप्सिन में कन्वर्ट करोगे। काइमोट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिन में कन्वर्ट करोगे। प्रो कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, प्रो कार्बोक्सीपेप्टाइडेज है तो प्रो हटा दोगे, उसे कार्बोक्सीपेप्टाइडेज में कन्वर्ट करोगे। सो काफी सारे आपके प्रो एंजाइम जैसे होते हैं वैसे आपके प्रो हार्मोन भी होते हैं जिसको आपको प्रोसेस करना पड़ेगा, जिससे आपको फुल्ली मैच्योर फंक्शनल हार्मोन आपका मिल पाए। सो यहां पर एक एक्स्ट्रा चेन प्रेजेंट रहती है जिसको आप सी चेन बोलते हो। जो सी चेन है ये आपके मैच्योर इंसुलिन में नहीं प्रेजेंट होती और इसको आप लोग मैच्योरेशन के दौरान रिमूव कर देते हो। सो मेन चैलेंज क्या था आपका इंसुलिन बनाने में कि अगर आप रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हो और आप तीनों चेन का सिंथेसिस कर लेते हो तो आप मैचुरेशन के दौरान सी चेन को हटाओगे कैसे? सो, और अगर आप ए और बी चेन बना रहे हो तो उन दोनों को असेंबल कैसे करोगे? क्योंकि देखो आप लोग रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से ठीक तरीके से एक प्रोटीन बना तो लोगे, लेकिन उसकी जो प्रोसेसिंग होती है वो एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर ही होती है। जैसे ह्यूमन इंसुलिन है, उसकी प्रोसेसिंग ह्यूमन के अंदर ही होगी। ओके, बैक्टीरियल प्रोटीन है तो उसके प्रोटीन की प्रोसेसिंग बैक्टीरिया के अंदर ही होगी। यहां पर क्या है आपका, दो चेन है, उनके बीच में तीसरी चेन है। अगर आप ये तीनों चेन बना भी लेते हो तो इसकी प्रोसेसिंग नहीं कर पाओगे रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से, इसीलिए बहुत लंबे टाइम तक आपका ह्यूमुलिन नहीं बना था। ह्यूमुलिन मतलब ह्यूमन इंसुलिन जो कि रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बना हो वो नहीं बन पाया था, तो इसको आप लोग प्यार से ह्यूमुलिन बोलते हो, राइट। सो ये नहीं बन पाया था, क्यों? क्योंकि साइंटिस्ट के मन में ये सवाल था कि भाई बना तो लेंगे, चेन ए और बी बनाना तो कोई बड़ी बात नहीं है, इनके जीन्स हम इंसर्ट करा देंगे, लेकिन इसे असेंबल कैसे कराएंगे। सो 1983 में एक अमेरिकन कंपनी थी जिसका नाम था एली लिली। इसने क्या बोला कि हम दो डीएनए सीक्वेंस को इंसर्ट कराएंगे तो एक जीन हो जाएगा आपका ए चेन का, एक जीन हो जाएगा बी चेन का, और हम लोग जो है इनको इकोलाई में डालेंगे। सो चेन ए और बी जब हमारे पास बन के आ जाएंगी सेपरेटली, तो हम इन दोनों के बीच में आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड खुद क्रिएट करेंगे, ओके, और इस तरीके से आपका ह्यूमन इंसुलिन बना लेंगे। यानी ये प्रोसेसिंग तो नहीं कर पा रहे थे ठीक तरीके से, तो ए बी और सी बनाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। एली लिली ने 1983 में क्या सोचा कि भाई ए चेन बनाओ, बी चेन बनाओ और इनकी जो है लैब में डाइसल्फाइड बॉन्ड इनके बीच में तैयार करके मैच्योर इंसुलिन तैयार कर दो, खत्म, सी का कोई झमेला ही नहीं चाहिए, ओके। अब सेकंड आपकी जो मेजर इसकी एडवांटेज आती है वो है आपका जीन थेरेपी। जीन थेरेपी मतलब समझ लो कि मैं एक पेशेंट हूं और मेरे अंदर कोई जीन डिफेक्टिव है। सो आपको यहां पर करना क्या है, आप लोग क्या कर सकते हो, उस डिफेक्टिव जीन को मेरी बॉडी में से निकाल सकते हो, उस जीन की जगह करेक्ट जीन इंसर्ट कर सकते हो, and after that you can send the cell to me so that my cell start working properly. So यहां पर क्या हुआ समझ लो, ये आपका पूरा का पूरा येलो होना चाहिए, लेकिन यहां पर एक डिफेक्टिव जीन आ गया, यहां पर बीच में जो है आपका डिफेक्ट आ गया और इस तरीके का एक छोटा सा जीन ऑल्ट्रेशन हो गई। अब क्या किया मैंने, पूरे सेल को आइसोलेट किया, मैंने इस जीन को हटा दिया, मैंने इस जीन को यहां से काटा और मैंने इसकी जगह क्या अटैच कर दिया, एक फंक्शनली प्रॉपर जीन अटैच कर दिया। तो क्या हो गया मेरे पास, अब बिल्कुल करेक्ट जो है कंफर्मेशन इसकी मुझे देखने को मिल गई। So that's how we use to correct the gene deformalities and this is called as the gene therapy. So पहला जो इसका साइंटिफिक केस देखने को मिला था वो 1990 में देखने को मिला था, जिसमें एक लड़की थी 4 साल की जिसको एडीए डेफिशिएंसी थी, which is called as adenosine deaminase deficiency. So ये जो एडीए होता है या एडिनोसिन डीएमिनेज होता है, ये आपके इम्यून सिस्टम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी बॉडी में एडीए प्रोटीन नहीं बन रहा है तो आपका इम्यून रिएक्शन या फिर इम्यून रिस्पॉन्स बहुत स्लो हो जाएगा और at the end of the day आपको बहुत सारे पैथोजन जो है मार मार के चले जाएंगे। सो क्या हुआ, if a person is born with hereditary disease, यानी अगर एक पर्सन को जेनेटिक डिजीज है Okay, can a corrective therapy be taken for such disease? क्या उसे करेक्ट किया जा सकता है? यस, उसे करेक्ट किया जा सकता है। Gene therapy is an attempt to do this. Gene therapy एक अटेम्प्ट है जिसमें आपके बहुत सारे मेथड यूटिलाइज होते हैं। So gene therapy is not a single method, it is a collection of method that allows the correction of gene defect that was been diagnosed in child और एन एम्ब्रियो। अगर किसी बच्चे या फिर उसके एम्ब्रियो के अंदर कोई जीन डिफेक्ट आपको देखने को मिला है विद वैरायटी ऑफ स्टडीज, तो आप उसे करेक्ट कर सकते हो डायग्नोज करने के बाद। इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है कि आप लोग जो है टाइम टाइम पर चेकअप कराते रहें if you are pregnant, because अगर एम्ब्रियो में ही कोई चीज पर्टिकुलरली आपको पता लग जाती है, अगर किसी डिफॉर्मेलिटी का पता आपका एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही लग जाता है तो आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, प्लस एम्ब्रियोनिक स्टेज में उसका करेक्ट जो है आप लोग इलाज भी कर पाओगे। लेकिन एक बार बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसमें काफी सारे सेल्स होते हैं, बिलियंस ऑफ सेल होते हैं, और हर सेल को मॉडिफाई करना साइंटिफिकली पॉसिबल नहीं है, उसमें काफी सारे एफर्ट्स और काफी सारा पैसा लगता है। So here genes are inserted into a person cells and tissues to treat the disease. यहां पर क्या हुआ, आपने करेक्ट जीन को किसी इंडिविजुअल के सेल में डाल दिया, जैसे ये वाला जो जीन था इसको रिमूव किया और करेक्ट जीन डाल दिया जिससे करेक्ट प्रोटीन बना पाए और अब आपकी डिजीज ना रहे। So correction of a genetic defect involves the delivery of a normal gene into the individual or the embryo to take over the function of and to compensate the non-functional gene. समझ लो ये जो आपका जीन है, जो आपका ब्राउन कलर का है या ऑरेंज कलर का है, ये आपका नॉन फंक्शनल था, ये आपका कोई प्रोटीन नहीं बना रहा था, लेकिन वो प्रोटीन एसेंशियल है हमारी बॉडी के लिए, we require that protein. So आप क्या करोगे, इस डिफेक्टिव जीन को रिमूव कर दोगे, इफेक्टिव जीन को डालोगे और आप प्रोटीन सिंथेसिस को बेहतर तरीके से फिर जज कर पाओगे, आपका इफेक्टिव प्रोटीन यहां से बन जाएगा, सो आपकी बीमारी अब नहीं रहेगी। सो फर्स्ट क्लिनिकल केस जो देखा गया, जो मैंने आपको बताया था, 1990 में एक 4 साल की बच्ची थी जिसको एडिनोसिन डी एमिनेज की डेफिशिएंसी थी, यानी एडीए की डेफिशिएंसी थी। Now this enzyme और this protein is crucial for immune system to function. अगर ये एंजाइम नहीं होगा तो इम्यून सिस्टम ठीक से काम नहीं कर पाएगा। सो, जिस बच्ची में डिसऑर्डर था उसमें ये जो एडीए जीन था इसकी डिलीशन हो गई थी, यानी एडीए जीन प्रेजेंट ही नहीं था। तो अब आपको करना क्या है, टेक्निकली आपको एडीए जीन को क्लोन करना है और इस बच्ची के सेल के अंदर डालना है। So in some children ADA deficiency can be cured by bone marrow transplantation, यानी आप उसकी बोन मैरो से ब्लड सेल निकालोगे, आप उस ब्लड सेल को निकालोगे और क्या करोगे, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी दे दोगे। यानी क्या हुआ, देखो मैं दो टेक्निक है मैं आपको बताता हूं। पहला क्या है, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, यानी एंजाइम जो है डायरेक्टली ऐड कर दो। आपकी प्रॉब्लम क्यों हो रही है, क्योंकि एडीए की डेफिशिएंसी है, एडीए की डेफिशिएंसी है तो एडीए के कॉरेस्पॉन्डिंग आपका एंजाइम नहीं बन पा रहा है जो कि इम्यून सिस्टम के वर्क करने के लिए एफिशिएंट था। आप क्या करो, आप बच्चे की बॉडी में डायरेक्टली एंजाइम डाल दो तो एंजाइम अपना जो जो काम होगा, इम्यूनोलॉजिकल रोल उसका होगा, वो अदा कर देगा। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, आप उसके बोन मैरो के कुछ सेल निकालो, सेल को आप लोग पकड़ो, कल्चर कराओ। जब सेल ग्रो करेंगे तो उसमें आपको क्या देखने को मिल जाएगा, उसमें आपको देखने को मिल जाएगा कि हाँ यहां प्रॉब्लम है, वहां पर आप क्या करो, जीन इंसर्ट करा दो एडीए का, और वो जो सेल्स होंगे अब सारे के सारे जिनमें एडीए का जीन आ चुका है उन्हें दोबारा से ट्रांसप्लांट कर दो आपकी, अ, पेशेंट की बॉडी में। सो एंजाइम रिप्लेसमेंट भी आप लोग दे सकते हो और बोन मैरो के सेल्स को भी आप लोग आइसोलेट करके उससे भी आप थेरेपी कर सकते हो। सो ये दो अप्रोच आपके हुए। सो एंजाइम रिप्लेसमेंट में क्या हुआ, फंक्शनल एडीए जो है ये आपका पेशेंट को इंजेक्शन से दे दिया जाता है, यानी आपने डायरेक्ट आपका एंजाइम दे दिया। But the problem with both these approaches are कि ये दोनों के दोनों टेम्परेरी हैं, ये कंप्लीट क्योर नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, ब्लड मैरो वाले में आपने क्या किया, ब्लड सेल्स निकाले, आपने उनको जो है जेनेटिकली मॉडिफाई किया और पेशेंट की बॉडी में दोबारा डाल दिया। क्या वो ब्लड सेल आपके इमॉर्टल है? नहीं। उन ब्लड सेल की आपकी एक लाइफ स्पैन है, समझ लो तीन महीने के आसपास, तो तीन महीने बाद दोबारा से ब्लड सेल निकाल के उसमें सेम चीज करनी पड़ेगी। तो हर तीन महीने में आपको ये काम कराना पड़ेगा। It is not a permanent cure. Second important thing, enzyme replacement तो परमानेंट है ही नहीं, आपको हर महीने या फिर हर तीन चार हफ्ते में जाकर बेसिकली आपका एंजाइम का इंजेक्शन लेना पड़ेगा। सो जीन थेरेपी में फर्स्ट स्टेप आपका क्या है, लिम्फोसाइट यानी आपके जो ब्लड सेल हैं, ब्लड से वो आपने निकाले और कल्चर में ग्रो कराए outside the body. Functional ADA का जो सीडीएनए है यानी कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए जो है आपका बेसिकली वो आपने तैयार किया और इसमें इंट्रोड्यूस करा दिया। सीडीएनए मतलब आपका कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, यानी ये क्या रहता है, आपका कोडिंग पार्ट रहता है। कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए में आपके इंट्रॉन्स वगैरह नहीं लिए जाते, okay, because it becomes very important कि आप लोग जो है सिर्फ कोडिंग पार्ट पेशेंट के अंदर डालो, तो आपको जो है इंट्रॉन्स पहले से आप रिमूव करके एक सीडीएनए लाइब्रेरी तैयार कर लेते हो। उससे आपने सीडीएनए निकाला और आपने क्या किया, उस सिंगल स्टैंडर्ड सीडीएनए को आपका पेशेंट के अंदर इंसर्ट करा दिया, जिससे वो फर्दर रेप्लिकेट कर पाए अपने आप को, बहुत सारे सीडीएनए बना ले और डायरेक्टली ट्रांसलेट करके प्रोटीन भी बना सके। सो, इन्हें क्या है, पेशेंट के अंदर रिटर्न कर दिया जाता है। यानी मैंने लिम्फोसाइट निकाले, उन्हें कल्चर कराया, उनके अंदर सीडीएनए डाला जो कि एडीए बना सके और उन सारे सेल्स को पेशेंट के अंदर डाल दिया। तो क्या हुआ, आपके पेशेंट में एडीए बनने लग गया। लेकिन ये सेल्स आपके इमॉर्टल you know basically नहीं होते, तो क्या होता है, यहां पर आपका पीरियोडिक इन्फ्यूजन चाहिए रहती है इन जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट की। यानी ये जो आपके जेनेटिकली इंजीनियर्ड सेल हैं ये आपके बार-बार इंसर्ट कराने पड़ते हैं पेशेंट के अंदर, क्योंकि ये एक परमानेंट क्योर नहीं है। However, if gene is isolated from marrow cells producing ADA is introduced into cells at early embryonic stage, it could be a permanent cure. लेकिन अगर बच्चा आपका एम्ब्रियोनिक स्टेज में है, अगर उसमें बहुत कम सेल प्रोलिफरेशन हुई है, उस टाइम पर अगर आप एक, अ, you know ADA का जीन इंसर्ट करा देते हो into the bone marrow cell, तो बोन मैरो सेल में आपने अगर एक बार इंसर्ट करा दिया तो बच्चे में जितने भी ब्लड सेल बनेंगे सबके अंदर आपका फंक्शनल एडीए जीन चला जाएगा।
तब तो फायदा भी है। यानी आपका बेसिकली क्या है, आपका एम्ब्रियोनिक स्टेज में इन सब चीजों को एनालाइज करने का क्या फायदा है, क्योंकि अगर आप इनिशियल सेल के अंदर जीन क्लोन करके डाल दोगे तो उससे जितने भी सेल्स बनेंगे उन सब में ऑटोमेटिकली आपका वो जीन चला जाएगा। लेकिन मैच्योर ऑर्गेनिज्म में ये सब करना is really really difficult, that's why it is not even prescribed. Okay, molecular diagnosis यानी बीमारियों का पता लगाने में ये किस तरीके से काम आता है। You know that for effective treatment of a disease, यानी किसी बीमारी को इफेक्टिवली यू नो आपका ठीक करने के लिए अर्ली डायग्नोसिस और understanding of the pathophysiology is very important. So आपको उसको अर्ली डायग्नोस करना पड़ता है, आपको पता करना पड़ता है कि ये बीमारी आखिर हो किस वजह से रही है और इस बीमारी की किस हद तक ये पहुंच चुकी है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम आप जब कोई बीमारी को डायग्नोस करते हो वो ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका होता है। क्योंकि आप डायग्नोस कब करते हो, जब आपकी बॉडी में सिम्टम आ जाए, और जब बॉडी में सिम्टम आ जाए इसका मतलब ये है कि आप लोग ऑलरेडी बहुत ज्यादा लेट हो चुके हो। अगर सिम्टम आ रहे हैं इसका मतलब योर बैक्टीरिया और your pathogen has already divided a lot, और आप लोग क्या करते हो, उसके डिजीज कॉज करने के मैकेनिज्म को समझते हो, यानी पैथोजन की फिजियोलॉजी को समझते हो कि ये डिजीज कॉज कैसे कर रहा है। अगर वो कोई प्रोटीन बना रहा है हमारी बॉडी में और तब आपकी डिजीज कॉज हो रही है, तो आप लोग इलाज के तौर पे क्या करोगे, उस प्रोटीन के बनने के प्रोसेस को रोक दोगे। अगर वो कोई you know किसी पर्टिकुलर ऑर्गन में जाके पेनिट्रेट करता है तो आप क्या करोगे, उस ऑर्गन में उसके पेनिट्रेशन को रोक दोगे, आप पहले ही उसको ब्लॉक कर दोगे कोई एंटीबायोटिक वगैरह देकर या फिर कोई पर्टिकुलर ड्रग देकर। सो, इस हिसाब से आपको पता लग जाना चाहिए कि बीमारी का मेन कारण क्या है। सो, अगर आप कन्वेंशनल मेथड्स को यूज करते हो जैसे कि आपका ब्लड एनालिसिस, सीरम एनालिसिस या यूरिन एनालिसिस, तो अर्ली डिटेक्शन आप किसी भी चीज का नहीं कर सकते, बिकॉज इसमें पैथोजन का अमाउंट पहली बात तो आपका बहुत ज्यादा नहीं होगा, दूसरा ये आपके कन्वेंशनल मेथड है, इनसे आपकी बड़े-बड़े जो डिजीज हैं जिनमें आपका you know inactive pathogen present रहता है या फिर आपका you know कोई आपका ऐसा पोटेंट पैथोजन है जो आगे चलकर आपका, अ, बहुत ज्यादा एक्टिवली डिवाइड कर सकता है, उसको भी ये पता नहीं लगा सकते। लेकिन रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी जो है, जैसे पीसीआर जो हमने कल पढ़ा था, कैरी मुलिस साहब की देन पीसीआर और enzyme linked immunosorbent assay that is ELISA, ये कुछ टेक्निक हैं जो अर्ली डायग्नोसिस को आपका बढ़ावा दे सकती हैं। सो, पहले पीसीआर को थोड़ा सा मैं इलेबोरेट कर देता हूं, हमने कल भी किया था, but still let's do this and after that we will do the ELISA. PCR में क्या होता है, आपके तीन प्रोसेस होते हैं। पहला प्रोसेस डीनेचुरेशन। तो आपने क्या किया, ये अगर आपका डबल स्ट्रैंडेड डीएनए था, आपने इसे डीनेचर कर दिया तो ये स्ट्रैंड्स आपके दूर दूर हो गए, सेपरेट हो गए। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रोसेस क्या होता है, एनीलिंग। यानी आपने क्या किया, इन डीएनए स्ट्रैंड्स के ऊपर आपका प्राइमर अटैच कर दिया जो कि डीएनए रेप्लिकेशन को you know आपका बढ़ा पाए। सो यहां पर आपका प्राइमर अटैच हो गया, यहां पर आपका प्राइमर अटैच हो गया। So one is called as forward primer, the second one is called as reverse primer. अब ये प्राइमर जो रहते हैं बेसिकली ये क्या करते हैं, आपके पूरे के पूरे स्ट्रैंड को पॉलीमराइज कर देते हैं। तो the third important step is what, it is extension और द पॉलीमराइजेशन। सो ये प्राइमर आपके क्या करेंगे, ये पूरा डीएनए स्ट्रैंड सिंथेसाइज कर लेंगे, ये भी पूरा डीएनए स्ट्रैंड सिंथेसाइज कर लेगा। So at the end of the day आपको रिजल्ट क्या मिला, आपको रिजल्ट क्या मिला कि आपने जहां से स्टार्ट किया था उसमें दो स्ट्रैंड थे यानी एक डीएनए मॉलिक्यूल था, और अब आपका क्या हुआ है, दो डीएनए मॉलिक्यूल यानी चार स्ट्रैंड आपके प्रेजेंट हो गए इस तरीके से। ओके, सो आपने इनको डुप्लीकेट कर लिया है, आपने अपने जीन को एम्पलीफाई कर लिया है। और अगर आप इसी प्रोसेस को बार-बार जो है आपका दोहराते हैं तो आप अगर 30 टाइम्स बेसिकली ये साइकिल दोहराएंगे पीसीआर की, तो आपका जो जीन है ये आपका 1 बिलियन टाइम्स एम्पलीफाई हो जाएगा, इसकी 1 बिलियन कॉपी आपको देखने को मिलेंगी। तो एक कॉपी हो सकता है आपकी नजर से छूट जाए, क्या 1 बिलियन कॉपी आप लोग डायग्नोज नहीं कर पाओगे? क्या 1 बिलियन कॉपी आप लोग डिटेक्ट नहीं कर पाओगे इतने ज्यादा एम्पलीफिकेशन के बाद? ऑब्वियसली आप लोग डिटेक्ट कर लोगे। सो पीसीआर इसीलिए आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट मोड है जिससे आप लोग अर्ली डायग्नोसिस कर पाओ, बहुत कम क्वांटिटी ऑफ आपका पैथोजन भी आपको यहां पर देखने को मिल जाए। अब आपका क्या होता है, एलिजा। एलिजा में क्या नाम आया है, enzyme linked immunosorbent assay. Enzyme linked यानी आप यहां पर एंजाइम का यूज करते हो, इम्यूनो मतलब आप यहां पर एंटीबॉडी का यूज करते हो, एंड एसे मतलब ये जो है बेसिकली आपका एक तरीके का टूल है। सो एंजाइम और एंटीबॉडी को आप लोग यूज करते हो। तो यहां पर क्या होता है, एलिजा में आपका एंटीजन और एंटीबॉडी इंटरेक्शन होता है। किस तरीके से वो मैं आपको बताता हूं। समझ लो आपका एक पैथोजन आपकी बॉडी पर अटैक किया, ओके, सो ये एंटीजन आपका जो है यहां पर प्रेजेंट है, ओके, समझ लो एंटीजन नहीं प्रेजेंट है, मैं आपको पहले रिवर्स केस बता देता हूं, वो आप लोगों के लिए आई थिंक ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। समझ लो आपकी बॉडी में एक एंटीबॉडी मिली है, और एंटीबॉडी कब मिलेगी, जब आपकी बॉडी में वो पैथोजन है तो उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनेगी ना। अब आपका, आप लोग कैसे कर रहे हो कोरोना का टेस्ट, आप लोग बेसिकली क्या कर रहे हो, एंटीबॉडीज फाइंड आउट कर रहे हो। Okay, you are also doing RTPCR in that particular case. अगर आप लोगों ने न्यूज सुनी हो कि आप लोग अभी जो फर्दर कोरोना का टेस्ट कर रहे हो that is real time PCR. Okay, आप आरटीपीसीआर का यूज कर रहे हो as an effecting, effective diagnostic kit. यहां पर आपके एलिजा में क्या होता है, आपकी एंटीबॉडीज तैयार हुई हैं, किसके खिलाफ, एंटीजन के खिलाफ। यानी अगर आपकी एंटीबॉडी बन रही है ब्लड में तो वो एंटीजन से इंटरेक्ट कर देंगी। हम इनकी इंटरेक्शन को यहां पर नोट कर लेते हैं। यानी आप लोग क्या है, एक पर्टिकुलर सरफेस के ऊपर या किसी मेम्ब्रेन के ऊपर बेसिकली आप लोग लगाते हो एंटीबॉडी या एंटीजन, दोनों तरीके से आप लोग एलिजा कर सकते हो। अब ये एंटीबॉडी जो है इस पे स्पेसिफिक एंटीजन आकर बाइंड कर जाएगा, ये एंटीजन जो है इस पे स्पेसिफिक एंटीबॉडी आकर बाइंड कर जाएगी, तो आपको पता लग जाएगा कि आपका यहां पर इंटरेक्शन हो रहा है, यानी पैथोजन प्रेजेंट है। पैथोजन प्रेजेंट होगा, उसका कोई प्रोटीन अगर प्रेजेंट होगा, उसका कोई एंटीजन प्रेजेंट होगा, तभी तो जाके एंटीबॉडी से रिएक्ट करेगा ना। सो ये इंटरेक्शन हम लोग नोट करते हैं और इससे हमें पता क्या लगता है, इससे हमें पता लगता है कि यहां पर एक कलर आ जाएगा।
कलर क्यों आएगा? क्योंकि हम लोग एंजाइम को यूज कर रहे हैं। सो जैसे ही ये इंटरेक्शन हो जाती है ना, यहां पर एक सबस्ट्रेट होता है जो कि एंजाइम की हेल्प से आपका एक कलर्ड प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे ही हमें ये कलर दिखता है हम लोग बोलते हैं भाई काम हो गया, मतलब आपका पैथोजन बॉडी में है। अगर कलर नहीं मिला इसका मतलब एंजाइम एक्टिवेट नहीं हुआ, एंजाइम एक्टिवेट नहीं हुआ मतलब एंटीजन एंटीबॉडी में इंटरेक्शन नहीं हुई। अगर इंटरेक्शन नहीं हुई कहने का मतलब है आपका पैथोजन बॉडी में प्रेजेंट नहीं है, आप लोग सेफ हो। इस तरीके से एलिसा आपका काम करता है, राइट। सो इसमें क्रोमोजेनिक सब्सटेंस आपका डाला जाता है और उस पर एंजाइम एक्ट करता है जिससे आपको कलर का पता लग जाए। जैसे आपका प्रेगनेंसी किट है, प्रेगनेंसी किट थोड़ा अलग हो गया, लेकिन वहां पर आप लोग क्या करते हो, वहां पर आप लोग बेसिकली क्या करते हो, कुछ प्रोटीन्स का टेस्ट करते हो। सो प्रोटीन जो एक फीमेल की बॉडी में है वो एक्ट करेंगी एज एन एंटीजन, और उस जो आपका प्रेगनेंसी किट है उसमें जो आपकी मेम्ब्रेन है उस पर आपकी इमोबिलाइज्ड एंटीबॉडीज प्रेजेंट होती हैं। जैसे ही आपकी एंटीबॉडी पर आप लोग यू नो यूरिन की कुछ ड्रॉप्स डालोगे तो आपके जो प्रोटीन्स प्रेजेंट होंगे प्रेग्नेंट विमेन में वो वहां पर क्या होंगे, अटैच हो जाएंगे, और जैसे ही उनके बीच में रिएक्शन होगी आपको कलर्ड स्ट्रिप दिखाई दे जाएगी इस रिएक्शन की वजह से, तो आप बोलोगे yes I am pregnant, okay. और अगर वहां पर कलर स्ट्रिप डेवलप नहीं हुई तो आपको पता लग जाएगा कि एंटीबॉडी एंटीजन रिएक्शन नहीं हुई, वहां पर आपका सब जो है मामला ठीक है, मतलब यू आर नॉट प्रेग्नेंट, मतलब if it is an unwanted pregnancy, और अगर you know if it is wanted तो खुशियां मनाई जाएंगी, मिठाई बांटी जाएगी। सो यहां पर क्या हुआ बेसिकली उस तरीके से ही आप लोग एलिसा को करते हो, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन ही है। सो प्रेगनेंसी के दौरान कुछ स्पेसिफिक आपके एंजाइम्स बनाता है या प्रोटीनेशियस हार्मोन बनाता है आपका कौन, प्लेसेंटा, जैसे human placental lactogen, human chorionic gonadotropin, HCG, HPL वगैरह, उनके खिलाफ जो या फिर उनके अगेंस्ट जो एंटीबॉडी बनती है बेसिकली वो आपकी वहां पर टारगेट कर दी जाती है। सो, उनके बीच में जब इंटरेक्शन होगा तो कलर्ड स्ट्रिप आपकी ऑब्जर्व हो जाएगी, राइट। सो इस तरीके से आप लोग एलिसा और पीसीआर का यूज करके पता लगा सकते हो किसी भी पैथोजन के बारे में। So presence of a pathogen is normally suspected only when, जब आपके सिम्टम्स अपीयर होते हैं। यानी आपको कैसे पता लगेगा अगर बहुत कम क्वांटिटी है तो आपको पता ही नहीं लगेगा if the case is asymptomatic. जब आपको सिम्टम आने स्टार्ट होंगे तब आपको लगेगा कि कहीं मैं बीमार तो नहीं, तब आप लोग जाओगे टेस्ट कराने, लेकिन उस टाइम तक ऑलरेडी बैक्टीरिया आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा बढ़ चुके होंगे। So concentration of the pathogen is already very high in your body at that particular point of time. अगर आपको लो कंसंट्रेशन ऑफ बैक्टीरिया या वायरस चेक करनी है, जब आपके सिम्टम्स भी आपके नहीं विजिबल हुए हैं, तो आप लोग इनकी एम्प्लीफिकेशन से चेक कर सकते हो, जो कि आप लोग पीसीआर की हेल्प से करते हो। सो पीसीआर जो है बेसिकली आपका यूज किया जाता है टू डिटेक्ट द एचआईवी, क्योंकि एचआईवी में जो वायरल डीएनए उसको आप बार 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 अगर एप्लीकेट करोगे तो इसकी बिलियंस ऑफ कॉपीज बन जाएंगी, और इसकी बिलियंस ऑफ कॉपीज को आप लोग आसानी से डिटेक्ट कर पाओगे। तो आपके यहाँ पर एड्स पेशेंट को, सस्पेक्टेड एड्स पेशेंट को टेस्ट करने के लिए पीसीआर यूज किया जाता है। It is also been used to detect mutation in genes in suspected cancer patients too.
Okay, it is a powerful technique to identify many other genetic disorder. यानी कैंसर में भी जो आपकी म्यूटेशन होती है उन्हें फाइंड आउट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, इसमें म्यूटेशन कैसे पता लगती है उसके लिए मुझे खाली जगह लगेगी और खाली जगह के लिए मैं नेक्स्ट स्लाइड ले रहा हूं। सो, हम यहां पर क्या करेंगे, बेसिकली यहां पर आपका एक समझ लो जेल है या फिर ये समझ लो मेम्ब्रेन है। इस मेम्ब्रेन में आपने एक ऑर्गेनिज्म के डीएनए को सेपरेट कर लिया, यानी आपने अगरोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से सबसे पहले क्या किया, जेल पर उन बैंड्स को सेपरेट कर लिया। फिर आपने उस जेल के जो बैंड्स थे उनको ट्रांसफर कर दिया टू ए मेम्ब्रेन। ये आपकी मेम्ब्रेन है जिस पर आपके सारे के सारे बैंड्स मौजूद हैं। इसके ऊपर मैं क्या डालूंगा, मैं प्रोब डालूंगा। प्रोब क्या होता है, कोई डीएनए या आरएनए जो कि रेडियो लेबल्ड हो, जिसमें रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स यूज किए गए हो, उन्हें मैं प्यार से प्रोब बुलाऊंगा। सो इस प्रोब को मैं जहां पर बाइंड करना चाहता हूं, अगर बाइंड हुआ तो ठीक, अदरवाइज आपको म्यूटेशन का पता लग जाएगा। सो मैं काफी सारे प्रोब्स तैयार करूंगा जो कि आपके कॉम्प्लीमेंट्री होंगे टू द डीएनए सीक्वेंसेस। समझ लो आपका डीएनए का सीक्वेंस है A T G, A T G C A T A, और आपकी म्यूटेशन हो गई है कैंसर के सेल्स में और ये बन गया है A T G C G T A. Okay, तो मेरा जो प्रोब था वो क्या होगा, मेरा प्रोब जो मैंने तैयार किया था उसमें क्या सीक्वेंस था, उसमें था T A C G T A T. तो ये कहां पर जाकर बाइंड करेगा, T A C G A T G C T A T A T A, यहां पर आकर बाइंड कर जाएगा ये प्रोब। ओके, सो यहां पर बाइंडिंग हो गई और यहां पर बाइंडिंग नहीं हुई, मतलब प्रोब अगर यहां पर बाइंड नहीं किया इसका मतलब इसमें म्यूटेशन है, क्योंकि आपका प्रोब क्या है, एग्जैक्टली कॉम्प्लीमेंट्री है। प्रोब आपका नॉर्मल सीक्वेंस के तो कॉम्प्लीमेंट्री है तो वहां जाकर बाइंड कर जाएगा। जहां पर प्रोब बाइंड नहीं हुआ वहां पर आपको क्या पता लग गया कि यहां पर गड़बड़ है दया, यहां पर तो आपकी म्यूटेशन है। इसका मतलब वो आपका सस्पेक्टेड पेशेंट है जिसके अंदर म्यूटेशन देखी गई है। ऑलराइट, इसमें बीमारी होने के चांसेस आपके ज्यादा हैं क्योंकि यहां पर आपका प्रोब स्पेसिफिकली बाइंड नहीं किया। सो, ये चीज आप लोग डिटेक्ट कैसे करते हो, ये चीज आप लोग डिटेक्ट करते हो बाय यूजिंग ऑटो रेडियोग्राफी, क्योंकि रेडियो आइसोटोप को आप लोग आंखों से नहीं देख सकते कि हाँ ये रेडियो लेबल्ड है तो ये आपको चमकता हुआ दिखाई देगा, ऐसा नहीं होता। आप लोग जब ऑटो रेडियोग्राफी करोगे, ऑटो रेडियोग्राफी, सो आप लोगों को क्या दिखेगा, जहां पर प्रोब बाइंड हुआ है ये तो आपको कलर्ड दिख जाएगा, और जहां पर ये म्यूटेटेड वाले में कलर नहीं हुआ ये आपका आपको कलर्ड नहीं दिखेगा। So you will be getting to know that this is the mutated gene. Alright, so इस तरीके से भी आप लोग पता लगा सकते हो। यही बात यहां पर बोली हुई है, एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और RNA tagged with radioactive molecule is called as probe, जिसको आप लोग क्या करते हो, अपने कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए से हाइब्रिडाइज करने की कोशिश कर लेते हो। सो ऑटो रेडियोग्राफी से आपको पता लग जाएगा कि प्रोब कहां कहां बाइंड किया, कौन कौन से सीक्वेंसेस आपके ठीक है। So clone having the mutated gene will not be appear on the photographic plate, यानी आपका जब ऑटो, ऑटो रेडियोग्राफी से आप लोग देखोगे तो जहां पर प्रोब आपका बाइंड हुआ है, सॉरी आगे की स्लाइड चाहिए थी हमें, ऑलराइट, सो जहां पर प्रोब आपका बाइंड हुआ है ये तो आपका स्क्रीन पर दिख जाएगा, ये तो चमकेगा, लेकिन ये वाला नहीं चमकेगा, नीचे वाला। सो आपको कैसे पता लग जाएगा? आपको पता लग जाएगा कि जो नहीं चमका वो म्यूटेटेड है। सो जो आपका म्यूटेटेड होगा वो अपीयर नहीं होगा फोटोग्राफिक फिल्म पे, बिकॉज प्रोब जो है उसको कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस नहीं पता है आपके म्यूटेटेड जीन का, तो वो वहां पर बाइंड ही नहीं किया। एलिजा आपका एक और टेस्ट है जो कि एंटीजन एंटीबॉडी के इंटरेक्शन पे बेस्ड है, जो कि मैंने यहां पर बना दिया है। सो यहां पर आपका पैथोजन जब इन्फेक्ट करेगा सो उसके एंटीजन्स जो हैं, यानी उसके बॉडी के जो प्रोटीन या ग्लाइकोप्रोटीन्स हैं, उनके खिलाफ हमारी बॉडी में एंटीजन एंटीबॉडी सॉरी बन जाएगी और उनके बीच में जो आपकी इंटरेक्शन होगी उसको हम लोग इस क्रोमोजेनिक सब्सटेंस या एंजाइम की प्रेजेंस में डिटेक्ट कर लेंगे। सो आपकी एलिजा भी जो है एक बहुत अच्छा आपका डायग्नोस्टिक टूल है। ट्रांसजेनिक एनिमल, यानी क्यों ट्रांसजेनिक एनिमल आपके यूज किए जाते हैं, क्यों जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म आपके यूज किए जाते हैं। एनिमल्स जिनमें डीएनए आपने मैनिपुलेट कर दिया है to express the foreign gene, इसको आप लोग कहते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल। यानी किसी नॉर्मल एनिमल में आपने बाहर का कोई फॉरेन जीन अगर लाकर इंसर्ट करा दिया है तो वो एनिमल अब किसी और के जीन को एक्सप्रेस कर रहा है। So at the end of the day it will be called as genetically modified और द ट्रांसजेनिक एनिमल। जैसे ट्रांसजेनिक रैट आपके होते हैं, रैबिट आपके होते हैं, पिग होते हैं, शिप होती है, काव होती है, फिश होती है, लेकिन 90% से भी ज्यादा या फिर 95% से भी ज्यादा आपके जो ट्रांसजेनिक एनिमल हैं जो लैब में सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं उन्हें आप बोलते हैं माइस, यानी चूहे। सो ये जो माइस रहते हैं इनको आप लोग सेक्रीफाइस करते हो, इनको आप लोग कभी नहीं कहते द माइस विल डाई। ओके, काफी बुक्स में मेंशन है but it is not the correct term that is used by the scientist. The scientist will obviously say the mice is sacrificed because the contribution of mice in the, uh, you know biotechnology और in the field of biology is you know very high. So जब आप माइस को यू नो एक पर्टिकुलर रिसर्च में यूज करते हो और उसके बाद उस माइस को आप लोग बेसिकली मार देते हो उसके कॉर्ड को तोड़कर, सो आप लोग बेसिकली क्या करते हो, उस माइस को सेक्रीफाइस्ड बुलाते हो। सो क्यों आप लोग ट्रांसजेनिक एनिमल बनाते हो, उसके पीछे कुछ रीजन है। नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट को जानने के लिए समझ लो आपको पता करना है कि एक ऑर्गेनिज्म में एक पर्टिकुलर जीन का उसकी डेवलपमेंट में क्या रोल है। आप लोग क्या कर दोगे, उसका नॉकआउट बना दोगे। नॉकआउट क्या होता है? नॉकआउट मतलब एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसमें से एक इंपॉर्टेंट जीन को मैंने निकाल दिया है, तो उस जीन के लिए क्या बोलोगे आप, टर्म यूज करोगे नॉकआउट, क्योंकि अब उसमें वो जीन नहीं है। समझ लो आपका एडीए है जो हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, अगर एडीए को हम ह्यूमन की बॉडी से नॉकआउट कर दें तो हमारे इम्यून सिस्टम में खराबी आ जाएगी। तो इससे हमें क्या पता लगता है कि ADA is responsible for immune reactions. अगर आपकी बॉडी से मैं इंसुलिन के जीन को नॉकआउट कर दूं तो आप डायबिटिक हो जाओगे, यानी कि insulin is responsible for the diabetes.
ओके, सिमिलरली आपके कोई डेवलपमेंटल जीन्स हैं जिनको मैं आपकी बॉडी से नॉकआउट कर दूं या फिर आपकी बॉडी में ओवर एक्सप्रेस करा दूं, दो अलग-अलग तरीके रहते हैं। या तो आप नॉकआउट कर दो, हटा दो किसी जीन को किसी की बॉडी से और पता करो कि भाई क्या-क्या गड़बड़े हो रही हैं, तो आपको पता लग जाएगा that this gene is responsible for that गड़बड़। यानी आपके वो सारे काम जो अभी गड़बड़ हो रहे हैं अगर हम ये जीन डाल दें तो ठीक हो सकते हैं। तो हम लोग फिर जीन डाल के भी देखते हैं कि वो सही हो रहे हैं कि काम नहीं, तो आपको कंफर्मेशन हो जाती है कि yes this gene is responsible for this particular function, this gene is working in development, this, uh, gene is working in the, uh, physiology. इस तरीके से आप लोग क्या करते हो, हर जीन का रोल पता कर सकते हो। तो transgenic animals can be specifically designed to allow the study of how genes are regulated. आपके जीन्स किस तरीके से रेगुलेट होते हैं किसी, uh, ऑर्गेनिज्म में, उसको देखने के लिए आप लोग इन, अ, ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज कर सकते हो और किस तरीके से वो अफेक्ट करेंगे आपकी बॉडी के नॉर्मल फंक्शंस को और डेवलपमेंट को। समझ लो आपने इंसुलिन को बहुत ज्यादा एक्सप्रेस कराया तो आपके ब्लड में ग्लूकोज बिल्कुल ही कम रहने लगा, तो आपको पता लग गया कि इंसुलिन का काम क्या है और डेवलपमेंट में उसका क्या रोल है। जैसे कि आपका इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर है, उसका आपका डेवलपमेंट में क्या रोल है, ये अगर आपको जानना है तो या तो आप उसे नॉकआउट कर दो या आप उसे ओवर एक्सप्रेस करा दो। सो आप जब इंट्रोड्यूस करेगो, करोगे इन जीन्स को from other species that alter the formation of this factor and studying the biological effect that result information is obtained about the biological role of the factor in the body. यानी आप जब एक जीन को इंसर्ट कराओगे किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर और उससे जो जो फंक्शन आपके इंप्रूव हो जाएंगे, आपको पता लग जाएगा कि वो वो फंक्शन आपका ये जीन रेगुलेट कर रहा है। So normal physiology, normal developmental processes, normal genes के फंक्शन को जानने के लिए आप लोग ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिजम्स का यूज करते हो। इसके अलावा डिजीज को पढ़ने के लिए समझ लो कि मुझे पता करना है, many transgenic animals are designed to increase the understanding of how gene contribute in the development of a disease. They are specially made to serve as models for human disease so that investigation of new treatments for disease is made possible. यानी समझ लो आपको बेसिकली, अ, न्यूमोनिया का पता करना है। सो आप क्या करोगे, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया का जो एस स्ट्रेन है आप लोग डाल दोगे माइस के अंदर, आपको पता लग जाएगा कि माइस जो है वो मर गई। सो आप नेक्स्ट माइस में क्या करोगे, स्ट्रेप्टोकोकस भी डालोगे और उसके साथ आपने जो दवाई बनाई है आप वो भी डालोगे। पहले तो आप माइस में ये पता करोगे कि कहां पर जाकर स्ट्रेप्टोकोकस ने असर किया, कि हाँ भाई हार्ट सेल पर असर किया, लीवर सेल पे असर किया, मसल सेल पे असर किया, बीमारी इसने किस तरीके से कॉज की उसको आप लोग डायग्नोज कर लोगे, डिटेक्ट कर लोगे। आफ्टर दैट आप लोग मेडिसिन बनाना स्टार्ट करोगे और चेक करोगे कि क्या हम माइस को न्यूमोनिया होने से बचा सकते हैं। सो दूसरे मॉडल पर आप ये डिजीज का टेस्ट करोगे। सो आप लोग जो है नई नई बीमारियों के, अ, बेसिकली होने का तरीका और उनके लिए नए नए जो ट्रीटमेंट्स हैं ये आप लोग तैयार कर सकते हो। सो आजकल ट्रांसजेनिक मॉडल जो है वो हर बीमारी के लिए बना लिए गए हैं, जैसे कि आपका कैंसर, ये भी आप माइस में पढ़ सकते हो, cystic fibrosis, rheumatoid arthritis, Alzheimer, सबके लिए आपके इंपॉर्टेंट जो ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं वो तैयार किए जा चुके हैं जिससे इनकी स्टडी को और बेहतर बनाया जा सके। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट, आप लोग इनसे कुछ ना कुछ डिजाइन तो करते हो, ये बात तो सच है। हम लोग बहुत लालची हैं तो हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल से भी कुछ ना कुछ लेते हैं। जैसे हमने बैक्टीरिया को मॉडिफाई कर दिया था to make the human insulin, similarly हम लोग काफी एनिमल्स को भी मॉडिफाई करते हैं to make some products essential and important for human beings. So medicine required to treat certain human diseases can contain biological products, but such products are often expensive to make. यानी आप ह्यूमन के अंदर जो प्रोडक्ट बनते हैं, जैसे इंसुलिन बनता है आपके डायबिटीज के लिए, ये अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ह्यूमन इंसुलिन निकाल निकाल के बेचोगे तो वो एक फिजिबल प्रोसेस नहीं है। And secondly it is very costly to make that thing in human only. So आप लोग क्या करते हो, ट्रांसजेनिक एनिमल्स तैयार कर सकते हो जिससे आपका जो भी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट है उसका जीन आप लोग इंट्रोड्यूस कर दो दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर और उसमें वो प्रोडक्ट आपका तैयार हो जाए। जैसे कि ह्यूमन प्रोटीन जो है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, ये एम्फिसीमा को करेक्ट करने के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है। सो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन का जीन आप लोग निकालो, किसी और ऑर्गेनिज्म में डालो तो एम्फिसीमा आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके, उसके लिए प्रोटीन्स आपके बनने लग जाएंगे। सिमिलर अटेम्प्ट्स जो है आपके फिनाइल कीटोन यूरिया को ठीक करने के लिए भी आपके लगाए गए और सिस्टिक फाइब्रोसिस को ठीक करने के लिए भी लगाए गए। यानी इनमें जिस प्रोटीन की कमी होती है उस प्रोटीन के जीन को आइडेंटिफाई करो, आपके डिफेक्टिव ऑर्गेनिज्म में डालो और इनको बनाने की कोशिश करो तो प्रोटीन की डेफिशिएंसी दूर हो जाएगी। इन 1997 आपकी पहली ट्रांसजेनिक गाय बनी थी जिसका नाम था रोजी। और रोजी के दूध की क्या बात थी, रोजी का जो दूध था वो जो आप ह्यूमंस को यूजुअली पिलाते हो, जो आप बच्चों को यूजुअली पिलाते हो, उस जितना प्रोटीन उस रोजी गाय के दूध में था। यानी कि इसमें 2.4 ग्राम्स पर लीटर प्रोटीन था, which is very high. So ये जो प्रोटीन था ये कौन सा था, ह्यूमन अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन। यानी आप लोग अगर ह्यूमन अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन के जीन को कोड करोगे और एक आप गाय में डाल दोगे तो आपको क्या होगा, ये प्रोटीन आपको बहुत अच्छा मिलेगा, अच्छी क्वांटिटी में मिलेगा उस गाय में, जो कि आपका मोर बैलेंस्ड प्रोडक्ट है ह्यूमन बेबीज के लिए देन नेचुरल काउ मिल्क। यानी आप लोग नेचुरल अगर किसी गाय का दूध पीते हो और अगर आप मॉडिफाइड गाय का पीते हो जिसमें अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन बहुत ज्यादा है तो वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि उसमें आपको you know human protein जो आपका बेसिकली था ह्यूमन मिल्क प्रोटीन वो आपको मिलता है। वैक्सीन सेफ्टी, अगर आपने कोई वैक्सीन तैयार की है तो उसको क्लिनिकल ट्रायल से होकर गुजरना पड़ता है। सबसे पहले आपकी जो वैक्सीन है वो छोटे ट्रांसजेनिक एनिमल्स पे ट्राई की जाती है, टेस्ट की जाती है, जैसे चूहे वगैरह। अगर चूहे वगैरह आपके सेफ निकल जाते हैं तो आपके बड़े ऑर्गेनिज्म, बड़े ट्रांसजेनिक एनिमल्स पे वो जो है आपकी वैक्सीन टेस्ट की जाती है, जैसे कि आपके रैबिट हो गए, आपके you know pigs हो गए, इन सब पे ये सब ट्राई की जाती है जो कि ह्यूमन से थोड़े ज्यादा रिलेटेड है। उसके बाद आपके मंकी लाइक ऑर्गेनिज्म पे ये ट्रीट करी जा सकती है, क्योंकि monkey is more related to that of human beings. And after that कुछ आपके जो पेशेंट्स रहते हैं, कुछ सस्पेक्टेड पेशेंट्स रहते हैं, उनमें इस पर्टिकुलर you know vaccine को टेस्ट किया जाता है and after that it is commercialised in the market. So एक बहुत ही ज्यादा कम्बरसम प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ता है वैक्सीन को, क्योंकि इसकी सेफ्टी बहुत जरूरी है। अगर एक गलत वैक्सीन मार्केट में आ गई तो लोग उस गलत वैक्सीन के कारण अपनी जान गंवा बैठेंगे। सो ट्रांसजेनिक माइस जो हैं <clears throat> ये इसलिए डेवलप की जाती हैं जिससे आप टेस्टिंग कर सको और वैक्सीन सेफ्टी को मेंटेन कर सको। ट्रांसजेनिक माइस जो है ये टेस्ट करने के लिए यूज की जाती है आपकी पोलियो वैक्सीन की भी। सबसे पहले पोलियो वैक्सीन आपकी माइस में ही टेस्ट हुई थी। अगर ये सक्सेसफुल होती हैं और रिलायबल होती हैं तो इन्हें जो है मंकी में टेस्ट किया जाता है एंड आफ्टर दैट आपके कुछ, you know patients के बैचेस पे भी ट्राई किया जाता है। सिमिलरली केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, यानी क्या हुआ, आपकी वैक्सीन की सेफ्टी की आप लोग जिस तरीके से टेस्ट कर रहे हो वैसे ही आप लोग केमिकल्स की सेफ्टी का भी टेस्ट करोगे, आप लोग उनके टॉक्सिसिटी लेवल को भी जज कर पाओगे with the help of transgenic animals. So इसे आप लोग टॉक्सिसिटी या फिर सेफ्टी टेस्टिंग भी बोलते हो, जो कि मैंने आपको अभी एक टर्म बताई कि किसी भी केमिकल की टॉक्सिसिटी यानी उसकी तादाद जो है ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाना, तो उसके क्या एडवर्स इफेक्ट होते हैं वो भी आप लोग यहाँ पर एनिमल्स के अंदर उस टॉक्सिन को डालकर जज कर सकते हो। So the procedure is same as the toxicity of drugs. Transgenic animals जो है उनको ऐसे जीन्स दिए जाते हैं जो कि उन्हें ज़्यादा सेंसिटिव बनाए टॉक्सिक सब्सटेंसेस की तरफ देन नॉन ट्रांसजेनिक एनिमल। यानी जो आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल है उसमें ऐसा जीन है जो कि उसे टॉक्सिन के प्रति मोर ससेप्टेबल बना रहा है, यानी कि अगर आप उसमें टॉक्सिन डालोगे तो उस पर जल्दी इफेक्ट पड़ेगा। और जो दूसरा आपका कंट्रोल है, यानी ऐसा एनिमल है जिसमें कुछ नहीं डाला गया, जो नॉर्मल है, इन दोनों को फिर कंपेयर किया जाएगा कि टॉक्सिन का इफेक्ट किसमें क्या है। So they are then expose to the toxic substances और इन दोनों में इफेक्ट जो है स्टडी किए जाते हैं और इन दोनों में डिफरेंस देखे जाते हैं कि आपके टॉक्सिक का इफेक्ट क्या क्या है। So toxicity testing in such animal will allow us to obtain result in less time, क्योंकि हम जो है कम टाइम में रिजल्ट अगर ला पाएंगे तो बेहतर तरीके से हम लोग इन चीजों को जज कर पाएंगे। एथिकल इश्यूज, यानी काफी बार जब हम रिसर्च करते हैं तो काफी सारे एथिकल इश्यूज आ जाते हैं। काफी ऐसे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं जिनको मारना या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म को मारना ह्यूमन के लिए एक बिल्कुल अच्छी चीज नहीं है, ये बात हमें काफी सारे लोग आकर कहते हैं। तो उनकी बातों की इज्जत करते हुए, रिस्पेक्ट करते हुए काफी सारी ऐसी एथिकल कमिटीज बनी हैं जो हमेशा कोई भी रिसर्च पेपर अगर पब्लिश होता है तो उसमें हमसे पूछते हैं कि क्या आपके पास इसका अप्रूवल था जो आपने एनिमल्स पे रिसर्च करी है, बिकॉज वो अप्रूवल उन्हीं को दिया जाता है जो ऑथेंटिक रिसर्च करते हैं। और बेसिकली दोनों चीजों को यहाँ पर बाकायदा आपका एक बैलेंस बनाया जाता है। कौन सी दोनों चीजें, कि आपकी ज्यादा ऑर्गेनिजम्स किल ना हो, क्योंकि ऑर्गेनिज्म की जान भी जान है तो उसकी भी कदर करनी चाहिए, लेकिन आपको रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी जो है इससे काफी सारे फायदे हो रहे हैं, काफी सारी एडवांसमेंट हो रही है, हम लोग पेशेंट्स को भी ठीक कर पा रहे हैं, काफी सारे बायो प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, काफी सारे ड्रग्स बन रहे हैं, बायोफार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री आपकी बिल्ड हो रही है। सो कहीं ना कहीं हमें इनकी जरूरत भी है। तो हम इन दोनों को यू नो बैलेंस करते हैं कि कहीं आपकी ये चीजें ज्यादा ना हो जाएं और कहीं आपके ऑर्गेनिजम्स की तादाद कम ना हो जाए, तो हम एक बैलेंस बनाकर इन सब चीजों को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करते हैं। सो ऑर्गेनिज्म का manipulation by human race can not go on any further without regulation. यानी अगर कोई रेगुलेशन नहीं है तो इंसान इतना स्वार्थी है कि वो हर ऑर्गेनिज्म पर रिसर्च करना स्टार्ट कर देगा। सो, इसीलिए कुछ एथिकल स्टैंडर्ड्स जो है आपके रिक्वायर्ड होते हैं, जिससे आपकी morality of all human activities could be taken into consideration. यानी आपकी मॉरल वैल्यूज साइंस से ऊपर you know basically होनी चाहिए कि आपकी साइंस जरूरी है, लेकिन मॉरल वैल्यूज यानी किसी की हत्या करके अगर आप साइंस कर रहे हो तो वो भी उतनी एसेंशियल नहीं है। Going beyond the morality of such issues, the biological significance of such thing is also very important. यानी पिछले कुछ सालों में इंडस्ट्री बहुत बदली है और रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी ने अपना चमत्कार बहुत बेहतर तरीके से दिखाया है। सो, इसमें ऑर्गेनिजम्स की जान जरूर जाती है, लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस भी है। So genetic modification of organism have unpredictable results, ये हमारे लिए बहुत ही फिनोमिनल रिजल्ट्स दे सकती है। और you know basically यहां पर इसीलिए इसको थोड़ा बहुत you know करते रहना चाहिए हमें, लेकिन एक कंट्रोल के साथ, एक रेगुलेशन के साथ। तो this regulation is very important. So इसीलिए क्या किया इंडियन गवर्नमेंट ने जो है एक ऑर्गेनाइजेशन सेटअप की है जो कि है जीईएसी, जिसका मतलब है जेनेटिकल इंजीनियरिंग अप्रूवल कमिटी। यानी ये कमिटी जब आपकी अप्रूव करती है तो ही आप जेनेटिकल इंजीनियरिंग के रिसर्च कर सकते हो, यानी तभी आप रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पर काम कर सकते हो, which will make decisions regarding the validity of GM research and the safety of introducing GM organisms into public services. यानी आपने जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स पे रिसर्च की है या फिर आप अगर उसे लॉन्च करना चाह रहे हो, कमर्शियलाइज करना चाह रहे हो, तो उस सब की सेफ्टी को पहले टेस्ट किया जाएगा by genetic engineering approval committee. So modification और usage of living organisms for public services, जैसे कि आपने विटामिन ए एनरिच फूड बनाया, आपने मेडिसिन बनाई जैसे ह्यूमुलिन, ह्यूमन इंसुलिन वगैरह, ये सारे आपके जो है काफी बार पेटेंट्स में इनमें लड़ाई हो जाती है। कुछ कंपनीज कहती हैं भाई सबसे पहले हमने बनाया, कुछ कंपनीज कहती हैं सबसे पहले हमने बनाया। सो इनको पेटेंट करने के पीछे भी जो है मारधाड़ होती है, क्योंकि इसमें फायदा क्या है, समझ लो एक कंपनी कहती है कि मैंने इसे सबसे पहले पेटेंट कराया, तो उसको छोड़कर जो भी पूरी दुनिया में इसे बेच रहा होगा उसे उस कंपनी की इजाजत लेनी पड़ेगी। समझ लो दिस इज कंपनी ए, एक एग्जांपल लेते हैं, समझ लो this is American company. American company ने यह बोला है कि इंसुलिन सबसे पहले मैंने बनाई और पेटेंट करा लिया समझो, तो इंडिया में जो इंसुलिन हम लोग बनाकर बेचते हैं उसके लिए भी हमें अमेरिका से परमिशन लेनी पड़ेगी, ओके, प्लस इसे पैसे भी देने पड़ेंगे हम लोग उस पेटेंट से जो भी कमाते हैं। इसलिए साइंस में पेटेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एक अच्छा पेटेंट किसी भी साइंटिस्ट की लाइफ सेट कर सकता है। तो जो भी पूरी दुनिया में उस साइंटिस्ट के अलावा उस पेटेंट को यूज कर रहा होगा विदाउट परमिशन, उसे जो है आपकी रॉयल्टी भी साइंटिस्ट के साथ शेयर करनी पड़ती है, कंट्रीब्यूशन भी शेयर करना पड़ता है, या फिर उसकी परमिशन मांगनी पड़ती है before using that particular thing.
सो इसीलिए पेटेंट पे मारधाड़ बहुत काफी लंबे टाइम से देखी जा रही है आपकी, प्लस पेटेंट पे आपकी धोखाधड़ी भी बहुत ज्यादा टाइम से आपकी देखी जा रही है। So there is a growing public anger that certain companies are being granted patents for products and technologies that make use of genetic materials, plants and other biological resources that have long been identified, developed and used by farmers and indigenous people of that country. क्या कहा गया है कि लोगों में आक्रोश है, लोगों में गुस्सा है, क्योंकि कुछ बड़ी-बड़ी कंपनीज ने ऐसी चीजों को अपने नाम पर पेटेंट करा लिया है जो उस जगह के लोग हजारों सालों से उगा रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, वहां के किसान आपके उस चीज को खा रहे हैं, उस चीज को पेटेंट कर लेती है आपकी बाहर की कोई विदेशी कंपनी। सो लोगों में इस चीज को लेकर गुस्सा है। जैसे कि आपका राइस, बासमती राइस पर बहुत ही बड़ा डिस्प्यूट हुआ था। तो राइस एक इंपॉर्टेंट फूड ग्रेन है और इंडिया में ये सेकंड इंपॉर्टेंट स्टेपल फूड है। सबसे ज्यादा जो आपके खाए जाने वाले दो स्टेपल फूड हैं वो है आपके वीट और राइस, और उसके बाद आता है आपका मेज। सो वीट, राइस और मेज सबसे ज्यादा खाए जाते हैं इंडिया में। सो अगर आप हजारों साल पुरानी संस्कृति में जाओ और आप अगर एशिया की एग्रीकल्चरल हिस्ट्री देखो तो आपको पता लगेगा कि हम जो है राइस को हजारों सालों से उगा रहे हैं। ओके, हमारे पास दो लाख से भी ज्यादा वैरायटीज हैं चावल की सिर्फ इंडिया में। ओके, और यहां पर जो ये डाइवर्सिटी है पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है इंडिया के पास। बासमती राइस जो है इसमें कैरेक्टरिस्टिक स्मेल आती है, यानी इसका कैरेक्टरिस्टिक एरोमा होता है और इसका बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक स्वाद होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि बासमती की भी हमारे पास सत्ताईस से भी ज्यादा डॉक्यूमेंटेड वैरायटीज हैं जो कि इंडिया में उगाकर इंडिया में खाई जाती हैं। बासमती राइस का जिक्र हमारे पुराने टेक्स्ट यानी हमारे पुराने जो मैन्युस्क्रिप्ट है उनमें, हमारे फॉल्कलोर में और हमारी सांस्कृतिक जो पोइट्री है, जो हमारे गान वगैरह हैं, जो हमारे लोकगीत हैं, इनमें बासमती का जिक्र बहुत ज्यादा किया गया है और काफी सालों से, सौ से हजार सालों से भी पहले से बासमती का जिक्र इंडिया में चल रहा है। लेकिन इन नाइनटीन नाइंटी सेवन क्या हुआ, एक अमेरिकन कंपनी जो है उसने बासमती राइस को पेटेंट करा लिया from US patent and trademark office. कैसे? इन्होंने क्या बोला, इंडिया से बासमती राइस लिया, एक सेमी ड्वार्फ वैरायटी से इसे क्रॉस किया और बोलता है देखो यार हमने क्या बना दिया, क्या गजब कर दिया, क्या नई वैरायटी बनी है। सो इन्होंने क्या बोला कि कंपनी ने एक नई वैरायटी बनाई है, न्यू वैरायटी, बट ये न्यू वैरायटी नहीं थी। न्यू वैरायटी क्यों नहीं थी? क्योंकि इन्होंने क्या किया, इंडियन फार्मर्स की जो वैरायटी थी उसको यूज किया और क्रॉस करा दिया सेमी ड्वार्फ राइस वैरायटीज के साथ और बोलते हैं कि ये आपकी नई वैरायटी है। तो ये नई वैरायटी नहीं मानी गई। ओके, लेकिन धोखाधड़ी कितनी बड़ी हुई, इंडिया में जो लाखों सालों से हम लोग उगाकर खा रहे हैं उसको यूएस ट्रेडमार्क ऑफिस ने क्या किया, आपका पेटेंट ग्रांट कर दिया। तो ये तो गलत बात हो गई ना। So the patent extends to functional equivalents, implying that other people selling basmati rice could be restricted by the patent. यानी अमेरिकन कंपनी के पास अब वो ताकत थी कि अमेरिका को छोड़ के जो भी बासमती राइस बेच रहा है, या तो हमें जुर्माना दो, या तो हमें भाई रॉयल्टी दो, या फिर मैं तुम्हें बासमती राइस बेचने ही नहीं दूंगा। यानी हमारी देश की संस्कृति, हमारी देश की परंपरा जो हम सालों से खा रहे हैं, उसको खाने के लिए अब हमें किसी और को पैसे देने पड़ेंगे। दैट इज नॉट करेक्ट. इसीलिए पेटेंट पे मारधाड़ होती है।
So several attempts has also been made to patent the uses and products and processes based on Indian traditional herbal medicine. India के कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन जैसे आपका हल्दी जो है, टर्मरिक जो है, आपका नीम जो है, इनको पेटेंट करवाने की भी कोशिश करी गई। ओके, लेकिन हम लोगों ने इस चीज को फटाफट काउंटर किया और हम लोगों ने जो है इन पेटेंट्स को रद्द करने की कोशिश की और फाइनली हम लोगों ने जो है इसे रद्द भी किया। अगर हम लोग काफी सालों तक ध्यान नहीं देते, देते तो हमें खुद की चीजें खाने के लिए सामने वाले को पैसा देना पड़ता। इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, बायोपिरेसी। पायरेसी क्या होता है? अगर आप एक फिल्म की सीडी को बेसिकली लीक कर देते हो फिल्म की रिलीज से पहले, that is called as piracy, यानी काला धंधा करना। तो बायोलॉजिकल चीजों का, प्रोडक्ट्स का जब काला धंधा होता है बिना किसी की कॉपीराइट के, तो बेसिकली उसे बायोपिरेसी हम लोग बोलते हैं। यानी जिसका सामान है उसको बताए बिना हम लोग उस सामान को बेच रहे हैं और प्रॉफिट कमा रहे हैं। समझ लो आपकी कोई पिक्चर आई, समझ लो धूम धमाका, सो ये जो पिक्चर है ये मेरे को कहीं से मिल गई और मैंने इसे यूट्यूब पर डाल दी। अब लोग तो पागल हैं ही फिर फिल्मों के पीछे, बॉलीवुड के पीछे कि भाई नई पिक्चर आ रही है देखनी है, और यूट्यूब पर आई हुई चीजें कौन ही छोड़ता है भला। फटाफट दो घंटे में सब लोगों ने देख डाली और उसके बाद मैंने एक दिन में चलो उसे डिलीट भी कर दिया, मेरे पास कॉपीराइट आ गया, मैंने डिलीट कर दिया, लेकिन उस बंदे का तो बिजनेस इफेक्ट हो गया। आप समझ लो उसको एक मिलियन लोगों ने देखा जो शायद थिएटर में जाकर देखते, तो अब वो चीजें उसे प्रॉफिट के तौर पे नहीं मिली और मुझे उसका फायदा हुआ in terms of views. So that is biopiracy. कोई चीज जो मेरी नहीं थी बट मैंने उसे लेने की कोशिश करी। ओके, सो यहां पर क्या होता है, आपके बायो रिसोर्सेज जो हैं आपके multinational companies and other organisation अपने नाम पर करवा लेते हैं without proper authorisation from the countries and people concerned without compensatory payment. यानी जिन कंट्रीज का माल उन्होंने चोरी किया है उन्हें कोई कंपनसेटरी पेमेंट नहीं मिली और उनके रिसोर्सेज को खुद के नाम पे पेटेंट करा के धड़ल्ले से बेच भी रहे हैं और शर्म भी नहीं कर रहे। That is called as biopiracy. So जो आपके इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है यानी जो आपके डेवलप्ड नेशन है वो आपके फाइनेंशियली बहुत अच्छे हैं, बहुत पैसा है, लेकिन इनमें क्या है, आपके बायोडाइवर्सिटी उतनी अच्छी नहीं है और ट्रेडिशनल नॉलेज उतनी अच्छी नहीं है, यानी वहां पर जो है रिसोर्सेज आपके काफी कम है, बायोलॉजिकल नॉवेलिटी आपकी बहुत कम है। और इसी के अपोजिट आपके जो डेवलपिंग नेशंस हैं या जो अंडर डेवलप्ड नेशन है, इनके पास पैसा नहीं है लेकिन इनमें खूब सारी बायोडाइवर्सिटी है और बहुत सारी इनकी ट्रेडिशनल नॉलेज है जिससे ये आगे चल के बहुत पैसा बना सकते हैं just because of these bio resources. So traditional knowledge जो है related to bio resources that can be exploited to develop modern applications and can be used to save time, effort and expenditure during their commercialization. यानी इन बायो रिसोर्सेज को अगर हम लोग पेटेंट करवाएं और बहुत बेहतर तरीके से अगर इनको यूज करें, कमर्शियलाइज करने की कोशिश करें, तो इससे बहुत बढ़िया बढ़िया बायोलॉजिकल प्रोसेस बन सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बन सकते हैं, जिनसे आपको आखिरकार जो है काफी पैसा मिलेगा और आपके काम आसान हो जाएंगे, आपको बहुत सारा जो है बेसिकली इंपॉर्टेंट रोल भी देने को मिलेगा in your society. So there has been growing realization of injustice, inadequate compensation and benefit sharing between developed and developing countries. Developed और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच में कॉन्फ्लिक्ट और लड़ाई इसलिए रहती है क्योंकि डेवलप्ड कंट्रीज जो है हमारे साथ इनजस्टिस करती हैं, यानी अत्याचार करती हैं, इनएडिक्वेट कंपेंसेशन देती हैं, मतलब हम लोगों को भिखारी समझती हैं और हमारे से जो सामान ले जा रही हैं उसकी हमें प्रॉपर पेमेंट नहीं करती, चिल्लर हमारे मुंह पे मार देती हैं, जो कि बहुत गलत है। एंड बेनिफिट शेयरिंग जो है वो भी प्रॉपर नहीं होता, मतलब अगर 100% सामान कोई बिक रहा है तो उसमें से 90 वो रखेंगे और 10 हमें देंगे, लेकिन सामान हमारा है तो 90 हमारा होना चाहिए, टेक्निकली 10 उनका होना चाहिए, लेकिन वो लोग करते हैं मनमानी। So therefore some nations are developing laws to prevent such unauthorization and exploitation of bio resources and traditional knowledge. तो कुछ देशों ने अपने खुद के कानून बना लिए हैं कि हमारे जो बायो रिसोर्सेज है वो हम पेटेंट कराएंगे, किसी ने उंगली भी लगाने की कोशिश करी, एक इंप्रॉपर पेमेंट देना तो छोड़, तुम अगर हमारे देश से लेके जाओगे तो तुम हमें पैसा देकर लेके जाओगे और हम अगर मना कर देंगे तो तुम नहीं बेचोगे। So that is the law which is made by a lot of countries. Similarly आपके इंडिया में भी ऐसे लॉ हैं जिनको आप लोग कहते हो Indian patent bill. So Indian parliament ने भी यहां पर क्या किया है, सेकेंड अमेंडमेंट किया है आपके इंडियन पेटेंट बिल में, and that take such issues into consideration including patent terms emergency provisions, कि हाँ भाई आपके जो पेटेंट है वो आपका इंडियन पेटेंट बिल आपको करके देगा, और रिसर्च और डेवलपमेंट इनिशिएटिव में अगर आप कुछ बहुत ही नॉवल बनाते हो, कुछ नया बनाते हो, तो उसका पेटेंट आपको ही मिलेगा, किसी और को नहीं। Finally it's over and I have completed my promise to complete all those chapters in one day. So दोनों चैप्टर मैंने एक दिन में कंप्लीट कर दिए हैं गाइज, मेरा यहाँ पर वादा पूरा होता है। इसके क्विज आपको unacademy पर मिल जाएगी, टेलीग्राम पर फटाफट ज्वाइन कर लो Ozone Classes नाम से, Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लो, Vipin Sharma biology is my Instagram handle. और एक और हमारा बैकअप चैनल है यार, आजकल चैनल्स बहुत सारे हैक हो रहे हैं, सो मुझे भी उस चीज़ का बराबर डर है। अगर आप अपने भाई से प्यार करते हो तो यार नीचे एक लिंक दिया हुआ है, नर्चरिंग ब्रेन्स नाम का चैनल है, उसे प्लीज एटलीस्ट सब्सक्राइब करके छोड़ दो, उस पर भी मैं कुछ कॉन्टेंट डालता रहूंगा, उसको भी हम लोग एक्टिव रखेंगे, लेकिन एटलीस्ट आज के दिन में उसे सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि अगर हमें कभी बैकअप की जरूरत पड़ती है तो हम लोग उस पर भी कुछ कुछ काम करते रहें। Thank you so much guys, lots of love, बहुत सारा प्यार आप लोगों को और बहुत सपोर्ट आप लोग कर रहे हो आजकल, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और, uh, मिलते हैं यार ओके क्विज सेशन के साथ, और कल फिर एक और वन शॉट और मचाते हैं धमाल। Thank you so much, bye bye, take care.